Hello friends, welcome to LivePrep. बेटा आज एक बूट कैंप सेशन लेने वाले, we will take a boot camp session for the chapter biotechnology applications. तो बायोटेक्नोलॉजी यूनिट में दो चैप्टर है, पहला प्रिंसिपल प्रोसेस जो थोड़ा लेंदी है और दूसरा कौन सा, एप्लीकेशंस। अब याद रखो रिसेंटली क्या है कि बायोटेक 1 2 ये दो, दो चैप्टर है, इसमें से दोनों से अच्छे खासे क्वेश्चन आ रहे हैं। In general you can expect 10 plus questions from these two chapter, 10 से भी ज्यादा मतलब 11-12 क्वेश्चन ये दो चैप्टर से आते हैं, ठीक है। लेकिन अच्छी बात यह है कि बायोटेक 2 ये छोटा चैप्टर है, लेकिन इससे ठीक-ठाक क्वेश्चन आ रहे हैं, मतलब इससे भी 5 क्वेश्चन के आसपास आ रहे हैं। So you can expect more than 5 और एटलीस्ट 5 question from this chapter. So अभी जो हम लोग 1.5 घंटे 2 घंटे में जो चैप्टर पढ़ने वाले बायोटेक 2 या फिर बायोटेक एप्लीकेशन, ये क्विकली रिवाइज करेंगे और इस चैप्टर से बेटा अपने को अच्छा खासा बेनिफिट है, ठीक है। सो बायोटेक्नोलॉजी एप्लीकेशंस में हम लोग क्या पढ़ते हैं बेटा, agricultural application, therapeutic application, uses of biotechnological principles, तो वो सारी चीजें इस चैप्टर में पढ़ते हैं। और ये इससे एमसीक्यू बहुत ज्यादा बन सकते हैं इस चैप्टर से। इस चैप्टर से हर पैराग्राफ में एमसीक्यू बनाने का स्कोप बहुत ज्यादा है। इस चैप्टर में डेटा ज्यादा है, मतलब नाम ज्यादा है, टर्म ज्यादा है, सो इस चैप्टर से ज्यादा क्वेश्चन आते ही आते हैं, ठीक है। सो अगर आप ये चैप्टर की एनसीईआरटी रीडिंग पे भी ध्यान दो तो सबसे पहले इसमें बायोटेक्नोलॉजी का जो स्कोप है, जो यूज है, उसको डिस्क्राइब किया है कि लेट्स से कहां कहां पे बायोटेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन है। सो मैं शुरू यहीं से करना चाहता, I would basically like to start from this point, ठीक है, कि जो जेनेटिक, जेनेटिक इंजीनियरिंग का या मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी का जो एप्लीकेशन है, वो पहला स्कोप उसका क्या है, थेराप्यूटिक्स, ठीक है। Let us ask ourselves what is therapeutics. देखो थेराप्यूटिक, अ, या थेरेपी उसको बोलते हैं जब कोई चीज बार-बार करी जाती है रेगुलर बेनिफिट के लिए, उसको क्या बोलते हैं, therapy. Can be medical therapy, can be physical therapy, can be any exercise. लेकिन थेरेपी का मतलब यहाँ पे क्या है, बेसिकली मेडिसिन्स या फिर मेडिकल प्रोडक्ट्स या फिर कोई हार्मोन या फिर कोई ऐसा बायोकेमिकल जो बायोटेक्नोलॉजी से आ रहा है। सो जनरली जो थेरेप्यूटिक है यहाँ पे फार्मेकोलॉजिकल सेंस में यूज हुआ है, मतलब मेडिकल सेंस में यूज हुआ है कि जो एप्लीकेशन है बायोटेक्नोलॉजी की उसमें क्या आती है, थेराप्यूटिक्स। और लेट अस से यहाँ पे थेराप्यूटिक्स में किसकी बात कर रहा है, ड्रग्स की। लेट अस से किसकी बात कर रहा है, हार्मोन्स की, ऑल दोज थिंग्स जो बायोटेक्नोलॉजी से बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट डायग्नोस्टिक्स। डायग्नोस्टिक आप जानते हो डिजीजेस को आइडेंटिफाई करना, जैसे पैथोजेंस को अर्ली स्टेज में आइडेंटिफाई करने के लिए मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस एक हेडिंग है इस चैप्टर में। Next genetically modified crop, again ये ऑब्वियसली ये एग्रीकल्चर का सिग्निफिकेंस है, चाहे क्रॉप चाहे ईटेबल क्रॉप हो या फिर नॉन ईटेबल क्रॉप हो। नॉन ईटेबल क्रॉप जैसे कि फॉर एग्जांपल कॉटन, ठीक है, वो वियरेबल है, वो उसका अलग अलग यूज है। लेकिन similarly there can also be some edible crop like BT brinjal, ठीक है। नेक्स्ट प्रोसेस फूड, मतलब फूड प्रोसेसिंग में जो प्रिजर्वेटिव्स वगैरह आते हैं। नेक्स्ट बायो रेमिडिएशन, रेमिडिएशन मतलब सोल्यूशन, ठीक है। अभी एक ब्रॉड वर्ड है bio remediation. Bio remediation basically means कि बायोलॉजिकल आइटम्स का यूज करके प्रोसेस करना, उसको क्या बोलते हैं, बायो रेमिडिएशन। किस तरह का process, again it is a wide word, तो it is an umbrella term, तो बहुत सारी चीजें इसमें आ सकती हैं। जनरली इसका डेफिनेशन इंपॉर्टेंट नहीं है। Next waste treatment, waste treatment का एक एग्जांपल हो सकता है सीवेज ट्रीटमेंट, ठीक है। सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट जो एसटीपी होते हैं उसमें जो बैक्टीरिया होते हैं उसको भी जेनेटिकली इंजीनियर कर सकते हैं। नेक्स्ट एनर्जी प्रोडक्शन, अब एनर्जी प्रोडक्शन का एक कॉमन एग्जांपल है जो रिसेंट ट्रेंड में है, वो क्या है, बायोडीजल, ठीक है। मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म का यूज करके डीजल बनाना, बायोडीजल, ठीक है। सो ऑब्वियसली वो एक एनर्जी का सोर्स है, ठीक है। सो ये हो गया अपना ये वाला पार्ट। दिस इज, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं कि किसका किसका यूज है, तो यहाँ पे इस पैराग्राफ के इस सेक्शन में एटलीस्ट ऑब्जेक्टिविटी है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट वैल्यू पॉइंट है वो ये है कि बायोटेक्नोलॉजी की एप्लीकेशन जो एग्रीकल्चर में है उसके हिसाब से तीन तरह का एग्रीकल्चर यहाँ पे मेंशन्ड है, ठीक है। सो मैं नोट्स में आपको बताते चलता। Let's say types of agriculture की अगर बात करें तो समवन कैन से कि एग्रीकल्चर तीन तरह का होता है, ठीक है। पहला वाला जो एग्रीकल्चर है वो क्या है, केमिकल बेस्ड। कौन सा एग्रीकल्चर बेटा, केमिकल बेस्ड। ये जो केमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर है इसमें कौन से केमिकल का यूज करेंगे, हर्बिसाइड, पेस्टिसाइड, वीडिसाइड, फर्टिलाइजर्स, ये सारे सिंथेटिक केमिकल्स का यूज करेंगे। सो केमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर में किसका यूज करेंगे, पेस्टिसाइड्स, let us से पेस्टिसाइड्स जो पेस्ट को किल करने वाली, ठीक है, जो वीड को किल करने वाली वीडिसाइड, हर्ब्स को किल करने वाली हर्बिसाइड, ठीक है। Similarly, similarly chemical fertilisers, fertilisers मतलब सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स, मैन्योर नहीं, केमिकल फर्टिलाइजर्स। सो ये केमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर है, ठीक है, जो बहुत सक्सेसफुल है आज के टाइम पे, ठीक है। नेक्स्ट इसकी मेरिट्स भी है, डिमेरिट्स भी है। मेरिट्स क्या है, सक्सेसफुल है। डिमेरिट क्या है, इसमें जो केमिकल्स है वो एक्सपेंसिव है और इन केमिकल्स का लिविंग ऑर्गेनिजम्स पे बुरा असर है, तो वो इसका हैजार्ड भी है। नेक्स्ट सेकेंड नंबर पे कौन सा एग्रीकल्चर आता है, ऑर्गेनिक फार्मिंग या ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर। ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर में अगेन हम लोग पेस्टिसाइड का यूज नहीं करते, बल्कि मतलब केमिकल्स का यूज नहीं करते, बल्कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स का यूज करते हैं। तो यहाँ पे एक कंसेप्ट आता है बायो पेस्टिसाइड्स का, बायो फर्टिलाइजर्स का, मतलब लिविंग ऑर्गेनिजम्स पेस्टिसाइड का काम करेंगे, लिविंग ऑर्गेनिज्म फर्टिलाइजर का काम करेंगे। जैसे एजोला एक, एक ऑर्गेनिज्म है, एक प्लांट है, वो फर्टिलाइजर का काम करता है, ठीक है ना। नेक्स्ट, अब उसके बाद में बात करते हैं तीसरा वाला एग्रीकल्चर कौन सा है, तो तीसरा वाला है जेनेटिकली मॉडिफाइड, जेनेटिकली modified plants, genetically modified plants, ठीक है। सो एग्रीकल्चर में तीन चॉइस है, या तो आप ये करो, या तो आप ये करो, या तो आप ये करो, ठीक है। अब इसका जो सक्सेस है वो क्या है, क्योंकि ये करंट सिनेरियो में बहुत सक्सेसफुल है, केमिकल्स यूज करो, पेस्ट किल हो जाते, प्लांट की ग्रोथ बढ़ जाती, सो ये अभी के टाइम पे बहुत successful, this is most successful agriculture at the current scenario. Next we have an emerging field which is organic. So organic के साथ एक छोटा सा इशू ये है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग करने के लिए जो ऑर्गेनिक फार्मर है has to be an expert. इसको करने के लिए one the person does not require a deep scientific knowledge, लेकिन इसको करने के लिए person does require deep scientific knowledge of ecosystem, of various behaviours of living organism. तो ये वाला जो है थोड़ा सा टेक्निकल है और प्रैक्टिकली स्पीकिंग उतना सक्सेसफुल नहीं है जितना सक्सेसफुल ये वाला है, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद क्या आया, ये वाला, ये एक अल्टरनेटिव अप्रोच है, this is even more modern approach. ये कौन सा है, जीएमओ, ठीक है। जीएमओ जो है आ, आज के टाइम में सक्सेसफुल नहीं है बेटा, ये एक इमर्जिंग फॉर्म है, ऐसा बोल सकते हैं कि this is an emerging one, it has not replaced chemical based agriculture. So still अभी जो किंग है वो कौन है, केमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर। इसका एक पुराना अल्टरनेटिव क्या है, ऑर्गेनिक, और इसका एक इवन मोर मॉडर्न और टेक्निकल और रिगरस अल्टरनेटिव क्या है, जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट्स। लेकिन ये वाला जो है और ये वाला जो है अभी इसको रिप्लेस नहीं कर पाया। So still today chemical based agriculture is irreplaceable still today, ठीक है। सो आगे क्या लिखा है, तीन तरह का एग्रीकल्चर है। नेक्स्ट थोड़ी सी बात की है ग्रीन रेवोल्यूशन, ग्रीन रेवोल्यूशन की, कि ग्रीन रेवोल्यूशन ने जो रिक्वायरमेंट थी फूड सप्लाई की, ठीक है, उसको कंपेंसेट करने के लिए जो फूड का जो प्रोडक्शन है उसको ट्रिपल कर दिया, ठीक है। लेकिन फिर भी ह्यूमन पॉपुलेशन तो और तेजी से बढ़ रहा है, ठीक है, इसलिए उसको पूरा करने के लिए और भी अल्टरनेटिव यूजेस हैं। सबसे पहले केमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर में किसका यूज करते हैं, agrochemicals, can you see, fertilizers and pesticides. However farmers in the developing world, उनके लिए एग्रोकेमिकल बार बार खरीदना इज काइंड ऑफ एक्सपेंसिव। तो ये इसका डिमेरिट है कि केमिकल एक्सपेंसिव है और केमिकल का जनरली लिविंग ऑर्गेनिजम्स पे अच्छा असर नहीं, बुरा असर ही पड़ता है। So they, they you can count on the demerits also, ठीक है, ये एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर। दूसरा वाला कौन सा है कि एज ट्रेडिशनल ब्रीडिंग टेक्निक्स, अच्छा अब बात थोड़ी सी हम लोग यहाँ पे करेंगे टिश्यू कल्चर की, ठीक है। सो एक तरह का, एक तरह का अप्रोच क्या है टिश्यू कल्चर, उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। Let's talk about tissue culture, ठीक है। टिश्यू कल्चर, बेटा टिश्यू कल्चर को हम लोग बोलते हैं माइक्रो प्रोपेगेशन। क्या बोलते हैं? Micro propagation. जरा इस कंसेप्ट के बारे में अच्छे से समझ लेते हैं, क्योंकि एनसीईआरटी में ये पहले स्ट्रेटजीज चैप्टर में हुआ करता था, strategies for enhancement in food production, वहाँ से उसको स्प्लाइस करके यहाँ लाके लगा दिया। ठीक है, सो टिश्यू कल्चर क्या है, ठीक है, और माइक्रो प्रोपेगेशन क्या है, मतलब बेसिकली they are same, लेकिन क्या है बेसिकली आइडिया क्या है। सो आइडिया कुछ ऐसा है कि प्लांट्स में जो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है वो कैसी है, सिंपल बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है। प्लांट्स है what, what is called as simple body organisation. इसका मतलब प्लांट्स में कोई बहुत ज्यादा ऑर्गन सिस्टम नहीं है। Let us से प्लांट में ऑर्गन है लेकिन ऑर्गन सिस्टम नहीं है। So plants have relatively simple body organisation. Plant में कोई न्यूरॉन नहीं है, प्लांट में कोई मस्कुलेचर नहीं है। So plant tissues are simple tissues, one might say this. इसलिए प्लांट में क्या होता है कि प्लांट सेल्स क्या होते हैं, टोटीपोटेंट होते हैं। क्या होते हैं? Totipotent. Plant cells are totipotent. आप मेरी बात समझो, प्लांट सेल टोटीपोटेंट क्यों होते हैं, इसका मैं रीजन दे रहा हूं। क्यों नहीं ह्यूमन के सेल टोटीपोटेंट होते? उसका रीजन क्या है कि ह्यूमन क्या है, कॉम्प्लेक्स है, सिर्फ जाइगोट टोटीपोटेंट होता है। बेटा टोटीपोटेंट वर्ड का क्या मतलब है, पहला मतलब यहाँ से समझते हैं। Let us start from the word totipotent. Totipotent का मतलब है कि एक सेल से, किससे, एक सेल से क्या बन जाएगा, कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ऑर्गेनिज्म बन जाएगा। उस सेल को हम लोग बोलते हैं टोटीपोटेंट सेल। कैसा सेल? टोटीपोटेंट, मतलब टोटल पोटेंशियल वाला सेल, टोटीपोटेंट सेल। एक सेल जिससे पूरा ऑर्गेनिज्म बन जाए उस सेल को क्या बोलते हैं? Totipotent cell. Let us ask ourselves a question कि ह्यूमंस में कोई सेल है क्या जो टोटीपोटेंट है? तो उसका आंसर यह है कि ह्यूमंस में सिर्फ जाइगोट और कुछ अर्ली ब्लास्टोमियर्स टोटीपोटेंट होते हैं, and then cells become pluripotent and then eventually they become apotent. मतलब ह्यूमंस में क्या होता है कि सारे सेल्स टोटीपोटेंट नहीं होते, सिर्फ जाइगोट और अर्ली ब्लास्टोमियर कंप्लीट ह्यूमन बना सकते हैं। एक मोनोजाइगोटिक ट्विंस का कंसेप्ट आता ना कि एक जाइगोट से बने हुए ट्विंस तो वो ब्लास्टोमियर के सेपरेशन से होते हैं। सो जाइगोट और ब्लास्टोमियर जो है ये बेसिकली क्या बना सकते हैं, ऑर्गेनिज्म ह्यूमन बना सकते हैं। लेकिन बड़े होने के बाद, मतलब थोड़े और लेटर स्टेजेस ऑफ लाइफ में, इवन एम्ब्रियोनिक स्टेजेस में जो सेल्स बनते हैं वो कंप्लीट ह्यूमन नहीं बना सकते। सो लेट्स से कि प्लांट्स में ऐसा नहीं है। प्लांट्स में क्या है, प्लांट्स में plant cells in general all cells are totipotent, all living plant cells are totipotent. मतलब कि प्लांट का कोई भी सेल कंप्लीट प्लांट बना सकता है, इसलिए टिश्यू कल्चर पॉसिबल है। तो मैंने आपको दो नेस्टेड लॉजिक बताए। पहला लॉजिक, प्लांट के सेल्स टोटीपोटेंट क्यों है, उसका रीजन क्या है कि प्लांट में ऑर्गेनाइजेशन कैसी है, सिंपल। ह्यूमंस के क्यों नहीं है, ह्यूमंस में सिर्फ जाइगोट टोटीपोटेंट क्यों है, क्योंकि ह्यूमन की ऑर्गेनाइजेशन क्या है, कॉम्प्लिकेटेड। नेक्स्ट, चलो ठीक है, मान लिया कि ह्यूमंस, मान लिया कि प्लांट के सेल्स टोटीपोटेंट है। अब इसका यूज क्या है? इसका यूज क्या है? टिश्यू कल्चर, मतलब सेल से या फ्यू सेल से पूरा प्लांट बनाना, इसको क्या बोलते हैं? Tissue culture. So what is the application of cellular totipotency in plant culture? वो क्या है कि टिश्यू कल्चर या फिर सेल्स से क्या बनाना, पूरा प्लांट बनाना। ये क्यों पॉसिबल है? Because plant cells are totipotent. अब ध्यान से सुनना, assertion, plant cells can be propagated या plants can be propagated via tissue culture. इसका रीजन क्या बनता? Because plant cells are totipotent, ठीक है। लेकिन अगर ऐसे बोले प्लांट सेल्स आर टोटीपोटेंट, तो इसका रीजन क्या बनता? Plant cells relatively simple body organisation, ठीक है। सो दो लॉजिक मैंने आपको समझा दिए। नेक्स्ट, अब इसका शुरुआत मतलब ये मेथड क्या है, how do we actually do tissue culture, ठीक है। तो समझाने के लिए लेट्स से कि ये क्या है, एक प्लांट है, ठीक है, ये प्लांट है, ऐसा कोई पेड़ नहीं होता है, लेकिन लेट अस से कि ये क्या है, प्लांट है, ठीक है। और इस प्लांट के एपेक्स पे, शूट एपेक्स पे क्या होगा, शूट एपाइकल मेरिस्टेम होगा। क्या होगा? शूट एपाइकल मेरिस्टेम, ठीक है। याद रखो कि ये प्लांट अगर भले ही डिजीज भी क्यों ना हो, लेकिन इसका मेरिस्टेम डिजीज फ्री होता है। सो जो मेरिस्टेम होता है वो क्या होता है, डिजीज फ्री होता है, ठीक है। ये बात आप याद रखो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये प्लांट है, ठीक है, और ये मैच्योर प्लांट है। देखो एनाटॉमी और मॉर्फोलॉजी का जो यूनिट इंट्रोडक्शन है वहां एक साइंटिस्ट के बारे में लिखा है, ई कुरोसावा। अगर आप उसको पढ़ोगे तो वहां आप एक अच्छी लाइन लिखी है कि प्लांट में viruses, for example we are taking assumption of viral disease, कि प्लांट में जो वायरस होते हैं वो for example curly top virus, जिसको सीटीवी बोला है वहां पे, कर्ली टॉप वायरस, वो फ्लोएम से फैलता है। इसका मतलब जो कोई भी वायरस होता है, for example curly top virus, tobacco mosaic virus, वो जनरली कंडक्टिंग टिश्यूज के जरिए फैलता है और मेरिस्टेम्स में लोकलाइज नहीं होता है, ठीक है। So viruses in plant cells are generally not localized in meristems. इसका मतलब मेरिस्टेम्स डिजीज फ्री होते हैं, या फिर आप ऐसे बोलो और अच्छा वर्ड क्या हो जाएगा, वायरस फ्री होते हैं। प्लांट में कौन से टिश्यू होते हैं जो वायरस फ्री होते हैं बेटा? Meristems, for example shoot apical meristems, ठीक है। तो अब यहां से बात शुरू होती है, प्लांट के मेरिस्टेम्स वायरस फ्री होते हैं, ठीक है। अब प्लांट के कोई भी और टिश्यू को नहीं, प्लांट के मेरिस्टेम को लेंगे क्योंकि वो वायरस फ्री होते हैं, ठीक है, और इसको प्लांट से अलग कर देंगे, तो टेकन आउट। तो मेरिस्टेम को क्या किया, प्लांट से अलग कर दिया। ऐसा करने के बाद इसका नाम पड़ जाएगा एक्सप्लांट। अब तो ये प्लांट का हिस्सा नहीं है तो इसको क्या बोलेंगे, एक्सप्लांट, ठीक है। So once it was part of plant but it is no more part of plant, so we call it explant, ठीक है। सो प्लांट में से मेरिस्टेम निकाल लिया मेरिस्टेम ही क्यों निकाला? क्योंकि meristems are generally virus free and meristems have the ability to divide and meristems can give rise to whole plant because meristems are totipotent. तो इन सारे फीचर्स की वजह से मेरिस्टेम को निकाल लिया। नेक्स्ट, अब ये जो एक्सप्लांट है ये बेसिकली अनडिफरेंशिएटेड है। क्या है? अनडिफरेंशिएटेड है। अनडिफरेंशिएटेड मतलब इसके सारे सेल्स एक जैसे हैं। एज we know meristems का कोई फंक्शन नहीं होता, मेरिस्टेमेटिक सेल जो होते हैं वो डिवाइड करते हैं, ना वो फोटोसिंथेसिस करते, ना वो कोई स्पेशल स्टोरेज करते, बल्कि almost all meristematic cells are undifferentiated. The best thing that they can do is they can divide and they can produce permanent differentiated cells. ठीक है, सो याद क्या रखना है कि प्लांट की बॉडी में से जो आपने मेरिस्टेम निकाला वो मेरिस्टेम का नाम क्या पड़ गया? एक्सप्लांट। और वो मेरिस्टेम डिजीज फ्री है और वो मेरिस्टेम अनडिफरेंशिएटेड है, मतलब ना फोटोसिंथेसिस कर पा रहा है, ना वो कोई किसी तरह का कोई स्टोरेज कर पा रहा है, ना वो कोई कंडक्शन कर पा रहा है। It is a very simple undifferentiated tissue. लेकिन एक्सप्लांट जो है याद रखो ये फ्यू सेल्स होते हैं जनरली, बहुत ज्यादा प्लांट टिश्यू निकालते क्या? नहीं, फ्यू सेल्स निकालते हैं मेरिस्टेम से। नाउ अब इसको हम लोग न्यूट्रिएंट मीडियम में रखते हैं। ठीक है, किसमें रखते हैं? In vitro, in vitro nutrient medium में रखते हैं। देखो अगर ये फोटोसिंथेटिक होता, कैसा होता बेटा? अगर ये फोटोसिंथेटिक होता, मतलब अगर ये एक्सप्लांट फोटोसिंथेसिस कर सकता था तो इसको मिनरल न्यूट्रिशन चाहिए होता, क्योंकि कार्बन ये अपने से ले लेता। लेकिन ये एक्सप्लांट तो अनडिफरेंशिएटेड है, मतलब ये फोटोसिंथेसिस भी नहीं कर सकता, इसलिए इसको हम लोग कैसा मीडियम देंगे? कार्बन सोर्स वाला मीडियम देंगे, मतलब इसमें सुक्रोज भी देना पड़ेगा, क्योंकि बेसिकली ये सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट नहीं है, इसके अंदर प्रोप्लास्टिड है, मतलब ये सेल बोल सकते हो आप हेट्रोट्रॉफिक है। So meristem cells are heterotrophic by nature. वो आगे चल के ऑटोट्रॉफिक सेल्स हो जाते हैं, आगे जब उनमें क्लोरोप्लास्ट डेवलप हो जाते तब वो ऑटोट्रॉफिक सेल्स हो जाते, बट बाय डिफॉल्ट मेरिस्टेम्स के सेल्स ऑटोट्रॉफिक नहीं होते। Meristematic cells depends upon other sources for food. तो इनको क्या देना पड़ेगा? सुक्रोज देना पड़ेगा, प्लस उसके साथ साथ क्या देना पड़ेगा इसको? विटामिन्स एंड मिनरल्स देना पड़ेगा। क्या देना पड़ेगा? Vitamins and minerals. इसका मतलब यह भी है कि प्लांट के बॉडी के अंदर मेरिस्टेम्स को विटामिन, मिनरल और फूड कहाँ से मिलता है? प्लांट की रेस्ट ऑफ द बॉडी से मेरिस्टेम को मिलता है। ठीक है, कोई बात नहीं। तो ये प्लांट है, ये इसका मेरिस्टेम है, इसको निकाल लिया, निकालने के बाद मेरिस्टेम को एक्सप्लांट बोल रहे, अब वो एक्सप्लांट अनडिफरेंशिएटेड है, फिर उसको इन विट्रो न्यूट्रिएंट मीडियम दिया। उस न्यूट्रिएंट मीडियम के अंदर क्या-क्या है? सुक्रोज है, विटामिन्स है, मिनरल्स है, ये सारी चीजें हैं। सो ये सारी चीजें देने के वजह से ये क्या बना लेगा? ये जो फ्यू सेल्स है एक्सप्लांट के, ये क्या बना लेंगे? कैलस बना लेंगे। क्या बना लेंगे? कैलस बना लेंगे। ठीक है, अब एक्सप्लांट भी अनडिफरेंशिएटेड है और कैलस भी अनडिफरेंशिएटेड है, लेकिन दोनों में साइज का फर्क है।
कैलस भी क्या है? अनडिफरेंशिएटेड है, लेकिन दोनों में साइज का फर्क है। याद रखो कि कैलस क्या है, बस मास ऑफ सेल्स है, ये भी क्या है, मास ऑफ सेल्स। लेकिन आप ये बोल सकते हो कि एक्सप्लांट इज स्मॉलर, क्योंकि इधर से फ्यू सेल्स निकालते हैं, और callus is mass of cell, undifferentiated mass of cell, ठीक है। अब क्या होता है कि जब प्लांट के अंदर मेरिस्टेम डेवलप होता है तो उसको नेचुरली प्लांट से हार्मोन्स मिलते हैं, फॉर एग्जांपल ऑक्सिन, साइटोकाइनिन, ये सारे हार्मोन्स मिलते हैं, जिसकी वजह से उसका डिफरेंशिएशन होता है। सो, ये मेरिस्टेम को तो आपने प्लांट से निकाल लिया, मतलब ये मेरिस्टेम को अब प्लांट के हार्मोन नहीं मिल रहे, इसलिए इस मेरिस्टेम से जो टिश्यू बन रहा है उसके अंदर लीफ अपने से बनेगी नहीं। पॉइंट समझो बेटा, ये मेरिस्टेम आगे चल के लीफ, फ्लावर, फ्रूट कैसे बना लेता है? क्योंकि इस मेरिस्टेम को आगे चल के क्या मिलते हैं? हार्मोन मिलते हैं। लीफ बनाने का हार्मोन, रूट बनाने का हार्मोन, फ्लावर बनाने का हार्मोन, फ्रूट बनाने का हार्मोन, ये सब अलग-अलग हार्मोन्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल सुना होगा ऑक्सिन इंड्यूसेस पार्थिनोकार्पी इन टोमेटो, ऐसा सुना होगा, ठीक है। सो, कहने का ये मतलब है कि अभी तो ये एक्सप्लांट प्लांट के अंदर नहीं है तो इसको हार्मोन नहीं मिलेंगे, इसका मतलब प्लांट कैलस बनाएगा जो कि अभी भी क्या है, अनडिफरेंशिएटेड। मतलब कैलस में ना रूट होगी, ना स्टेम होगी, ना लीफ होगी। Root stem leaves are absent. Callus के अंदर रूट स्टेम लीफ एब्सेंट है, मतलब कैलस भी कैसा है, undifferentiated. Assertion, callus which is produced through in vitro nutrient supplying to explant is undifferentiated. Reason, callus does not receive hormones. जैसा कि प्लांट में नेचुरली हार्मोन्स मिल जाते हैं एंडोजीनसली, वैसे ही कैलस तो एक्सप्लांट से बना, मतलब प्लांट के बाहर से बना, सो इसको तो हार्मोन नहीं मिले, इसलिए इसमें ना रूटिंग हुई, ना स्टेम फॉर्मेशन हुआ, ना लीफ हुई। लेकिन we can always give these hormones later on. तो हम लोग कैलस को क्या देंगे, हार्मोन देंगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ऑक्सिन देंगे। सो याद रखना नीट में पूछा हुआ है, ऑक्सिन से क्या होती है, रूटिंग। रूटिंग मतलब रूट फॉर्मेशन। और साइटोकाइनिन देंगे तो साइटोकाइनिन से क्या होती है, शूट फॉर्मेशन। क्या होती है, शूट फॉर्मेशन। ठीक है बेटा, मैं फिर से बता रहा हूं कि प्लांट से मेरिस्टेम निकाल लिया, अब उस few cells, few meristematic cells को क्या बोल रहे हैं, एक्सप्लांट। उसके अंदर रीट, अ, रूट फ्लावर वगैरह नहीं है। नेक्स्ट, फिर उसको न्यूट्रिएंट मीडियम में रख रहे हैं तो वो फ्यू सेल्स से लार्जर मास ऑफ सेल बना ले रहा है, उसको कैलस बोल रहे हैं। Still it is undifferentiated. So connecting link between explant and callus is both are undifferentiated. लेकिन ये फ्यू सेल्स है, ये लार्ज नंबर ऑफ सेल्स है, मास ऑफ सेल्स है। नेक्स्ट, अब ये जो मास ऑफ सेल है इसको भी हम लोग कल्चर कर सकते हैं, मतलब बहुत बड़ा मास बना सकते हैं, उसको बोलते हैं कैलस कल्चर।
लेकिन कैलस को अल्टीमेटली क्या करना पड़ेगा कि कैलस को हार्मोन्स देने पड़ेंगे। बेटा ये हार्मोन क्यों देने पड़ रहे हैं? क्योंकि डेवलपमेंट में ये हार्मोन चाहिए, ये हार्मोन नेचुरली प्लांट देता है मेरिस्टेम को, तभी वो लीफिंग वगैरह करते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे जो कैलस है ये अनडिफरेंशिएटेड है, इसमें रूटिंग होगी, शूटिंग होगी, ये होगी, वो होगी, तो वो कैलस किसमें बदल जाएगा? प्लांटलेट्स में बदल जाएगा। किसमें बदल जाएगा? प्लांटलेट्स में। इसके पास क्या होगी? Root, stem, leaves present. Now eventually इसको प्रोपेगेट करा के क्या बना देंगे? प्लांट बना देंगे। क्या बना देंगे? प्लांट्स बना देंगे। सो प्लांट से शुरू करके प्लांट बनाना, लेकिन प्लांट को का वेजिटेटिव कल्चर किया यहाँ पे, ठीक है, यूजिंग मॉडर्न टेक्निक्स, तो उसको क्या बोल रहे हैं? Tissue culture. So why, why is it called tissue culture? Because effectively what you have done is you have taken out certain meristematic tissue और इस टिश्यू का कल्चर किया जिससे नया प्लांट बनाया, hence the name tissue culture. अब क्योंकि यहाँ पे फ्यू सेल्स है और ये माइक्रोस्कोपिक काम है, इसलिए इसको माइक्रो प्रोपेगेशन भी बोलते हैं, ठीक है। सो टिश्यू कल्चर और micro propagation involves extraction of meristematic tissue. अगर प्लांट वायरस इन्फेक्टेड भी है तो उसका जो एक्स प्लांट होगा वो generally because it is few cells and because viruses generally do not affect meristem, इसलिए वो प्लांट का जो एक्स प्लांट है वो वायरस फ्री रहेगा, हेल्दी रहेगा और इस प्रोसेस से होते हुए वो प्लांटलेट बना लेगा। अब यहाँ बात ये आती है कि यहाँ पे तो एसेक्सुअल क्लोनिंग हुई, मतलब सिर्फ और सिर्फ माइटोसिस हुआ, ना मियोसिस हुआ, ना फर्टिलाइजेशन हुआ, ना अलग-अलग तरह के प्लांट से गैमेट आके मिले। सो इसमें जनरली वेरिएशन नहीं होते हैं, या फिर आप बोल सकते हो कि जो प्लांट से ये जो प्लांट बना इवेंचुअली थ्रू टिश्यू कल्चर, इसमें वेरिएशन नहीं होते, ठीक है, जनरली, ठीक है। इसलिए हम लोग इनको क्या बोलते हैं? सोमा क्लोन्स। क्या बोलते हैं? सोमा क्लोन्स। सो ये जो प्लांट जो रेज्ड हुए हैं टिश्यू कल्चर से, इनको हम लोग बोल सकते हैं सोमा क्लोन्स। क्या बोल सकते हैं? Soma clones. Soma clones are clones because they are product of asexual reproduction, और इसमें कुछ नहीं हुआ है, कोई ज्यादा वेरिएशन नहीं आया है। लेकिन याद रखो कि सोमा क्लोन्स में भी कुछ एक्वायर्ड म्यूटेशंस या फिर ऐसा बोलो कुछ क्रोमोसोमल रीअरेंजमेंट की वजह से म्यूटेशन या फिर डिफरेंसेस आ सकते हैं। तो जो थोड़े बहुत डिफरेंसेस आते हैं, जो वेरिएशन आते हैं इनमें, उनको हम लोग बोलते हैं सोमा क्लोनल वेरिएशन। मतलब प्लांट टिश्यू कल्चर में ये जो प्लांट है और उससे जो प्लांट अल्टीमेटली बने उसमें बहुत छोटे-छोटे वेरिएशन आ सकते हैं, उनको हम लोग बोलते हैं सोमा क्लोनल वेरिएशन। और जो सोमा क्लोनल वेरिएशन का कॉज है वो मियोसिस तो नहीं है, क्योंकि मियोसिस हुआ ही नहीं, वो फर्टिलाइजेशन ऑफ डिफरेंट गैमेट्स तो नहीं है क्योंकि वो हुआ ही नहीं। तो सोमा क्लोनल वेरिएशंस का जो कॉज होता है वो होता है क्रोमोसोमल रीअरेंजमेंट्स। क्या? क्रोमोसोमल रीअरेंजमेंट्स। बेटा ये जो बोर्ड पे मैंने लिखा ना, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
और ये सारी चीजें नीट में कभी ना कभी आई हुई हैं, ठीक है। सो, मैं सिर्फ काम की चीजें बता रहा हूं, ठीक है, और जो इरेलीवेंट चीजें उसको टच भी नहीं कर रहा, ठीक है। सो, अगर आप फोकस करो एक बार फाइनल बार, तो टिश्यू कल्चर में प्लांट से क्या उठाया, टिश्यू उठाया, उस टिश्यू को क्या बोल रहे हैं, एक्सप्लांट। ये टिश्यू जनरली मेरिस्टेम होता है। फिर उसको इन विट्रो कल्चर कराया, उसको ऑर्गेनिक न्यूट्रिशन दिया। कैसा न्यूट्रिशन दिया? ऑर्गेनिक, क्योंकि वो कैसा है, फोटोसिंथेटिक नहीं है। अगर फोटोसिंथेटिक होता तो उसको इनऑर्गेनिक न्यूट्रिशन देते। इसको क्या दिया? ऑर्गेनिक प्लस उसके साथ थोड़ा बहुत इनऑर्गेनिक। नेक्स्ट उसने क्या बना लिया, डायरेक्ट प्लांटलेट नहीं, पहले कैलस बनाया। कैलस बनता क्यों है? क्योंकि जब नेचुरली मेरिस्टेम ग्रो करते हैं तो उनको हार्मोन मिलते हैं, लेकिन अगर इन विट्रो ग्रो करा रहे हो विदाउट हार्मोन तो वो अनडिफरेंशिएटेड ही रह जाएगा। वो कैलस प्लांट के जैसे लीफ वगैरह नहीं बनाएगा। Eventually you have to supply them with hormones like auxin for rooting and cytokinin for shoot formation. तो उससे वो प्लांटलेट बना लेगा, उसके अंदर रूट स्टेम लीफ आ जाएगी, देन इवेंचुअली वो प्लांट जो बनेगा वो सोमाक्लोन है। लेकिन इसमें भी छोटे मोटे वेरिएशन आ सकते हैं। Such variations are called somaclonal variations. Somaclonal variation का जो कॉज है वो मियोसिस नहीं होता, वो फर्टिलाइजेशन नहीं होता, वो क्रॉसिंग ओवर नहीं होता, जनरली वो म्यूटेशन भी नहीं होता, जनरली वो क्या होता है, क्रोमोसोमल रीअरेंजमेंट, ठीक है। तो इतना आप याद रखो। नेक्स्ट थोड़ा एनसीईआरटी पे आते हैं, टिश्यू कल्चर को देखते हैं, ठीक है। तो क्या ही लिखा है और क्या ही लिख देगा, ठीक है। Tissue culture got developed. Tissue culture का मीनिंग क्या है? It was learn by scientist during 1950s कि प्लांट, अ, पूरे प्लांट को जनरेट किया जा सकता है एक्स प्लांट से। Any part plant taken and grown in test tube under sterile condition, special nutrient medium. देखो प्लांट का कोई भी लिविंग सेल ले लेंगे उससे ये प्रोसेस किया जा सकता है, लेकिन जनरली हम लोग किसको लेते हैं, मेरिस्टेम्स को लेते हैं। तो अभी आगे पढ़ेंगे इसके बारे में। This capacity to generate whole plant from a cell is called totipotency. You will learn how to accomplish this in higher classes. तो अभी बच गए। It is important to stress here that nutrient medium must provide carbon source, क्योंकि याद रखो कि न्यूट्रिएंट प्लांट जब बड़ा हो जाता है, जब उसमें फोटोसिंथेटिक सेल्स आ जाते हैं, मीसोफिल सेल्स, तब उसको अपने से कार्बन का फिक्सेशन करने आता है, मतलब ग्लूकोज बनाने आता है, सुक्रोज बनाने आता है। लेकिन ये प्लांट तो अभी बेसिकली व्हाइट प्लांट है ना, ये प्लांट में तो अभी क्लोरोप्लास्ट है ही नहीं ना, इन द सेंस जो कैलस है या फिर जो एक्स प्लांट है, ठीक है। इसमें ये देना पड़ेगा, अमीनो एसिड्स देना पड़ेगा और लास्ट में इसको ग्रोथ रेगुलेटर्स भी देना पड़ेगा, ऑक्सिन्स एंड साइटोकाइनिन्स। ऑक्सिन किसके लिए? रूट फॉर्मेशन। साइटोकाइनिन किसके लिए? Shoot formation. By application of these methods, it is possible to achieve propagation of large number of plants in very short duration. So callus culture करके, मतलब बड़ा कैलस बना के कई सारे उसमें से प्लांटलेट निकाल सकते हैं हार्मोन देके।
Producing thousands of plant from tissue is called micropropagation. Each of these plants will be genetically identical. इसलिए इनको क्या बोल रहे हैं? Somaclones. Many important food plants like tomato, banana, apple have been produced on commercial scale using this method. Try to visit tissue culture which you don't have time. एक और इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन ये है recovery of healthy, uh, disease plants के लिए फ्रॉम बाय हेल्दी रीजनरेशन। ये कैसे होता है? देखो, अगर प्लांट इन्फेक्टेड हो जाए वायरस से, फिर भी जो मेरिस्टेम होते हैं, एपाइकल होने दो, एक्सिलरी मतलब लेटरल मेरिस्टेम होने दो, ये कैसा रहता है? फ्री ऑफ वायरस। ये रिलेट होता है यूनिट इंट्रोडक्शन एनाटॉमी से, जहां पे ई कुरोसावा ने बोला कि curly top virus food conducting phloem tissue से फैलता है, ना कि मेरिस्टेम से फैलता है। ठीक है, hence one can remove the meristem and grow it in vitro. अभी मैंने बताया ना कि मेरिस्टेम को एक्सप्लांट बना के इन विट्रो ग्रो कराओ तो वायरस फ्री प्लांट बन जाएंगे। ठीक है, सोमा क्लोन्स बन जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट एक छोटा सा आइडिया है सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन का, वो भी मैं पढ़ा देता आपको। ठीक है, let's talk about somatic hybridization. क्या? सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन, सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन। ठीक है, सोमैटिक मतलब somatic cells, let's call them vegetative cells. Somatic मतलब क्या बेटा? Normal body cell. Normal body cell मतलब ह्यूमंस के केस में skin cell, heart cell, neuron, all cells other than gametes and germline cell, उनको क्या बोलते हैं? Somatic cell. Somatic cells generally diploid होते हैं, आप जानते हैं। ठीक है, सो सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन मतलब adding two different types of things together. ऐसे केमिस्ट्री में पढ़ते हैं ना, एस और S subshell, P subshell, hybridize हो गया, एस पी थ्री बन गया, ऐसे बोलते हैं ना। सो हाइब्रिडाइजेशन मतलब सेम चीज का मिक्सिंग नहीं, डिफरेंट चीज का मिक्सिंग, उसको क्या बोलते हैं? Hybridization. Mixing up different things, mixing up different plant, plant cells, plant cells. ठीक है, तो मुद्दा क्या है, यहाँ पे सेल्स लेंगे और सेल्स को जोड़ करके, दो अलग-अलग सेल्स को जोड़ करके एक अलग सेल्स बना देंगे। ठीक है, तो विल स्टार्ट विथ एक मॉडल लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो एक सेल लिया, पोटैटो का सेल, आलू का सेल, बटाटा का सेल। ठीक है, सो ये क्या है? पोटैटो का सेल है, इसके अंदर न्यूक्लियस है और इसके अंदर क्या है? सेल वॉल है। क्या है बेटा? ये क्या है? सेल वॉल है। नेक्स्ट सिमिलरली क्या लिया? टोमेटो का सेल लिया। किसका ले लिया? टोमेटो। टोमेटो में भी वही है। ठीक है, ये क्या है? इसकी सेल वॉल है। अब क्या करेंगे, अब इन दोनों के सेल वॉल को डाइजेस्ट करेंगे। बेटा सेल वॉल इसकी हो या इसकी हो, इसको किससे ट्रीट करना पड़ेगा? प्लांट है ना, तो सेल वॉल सेलुलोज रिच होती है, तो उसको, उसके लिए मेन एंजाइम कौन सा? सेलुलेज। सो यहाँ पे सेलुलेज एंजाइम से ट्रीट करेंगे। ठीक है, सो यहाँ पे दोनों की सेल वॉल डाइजेस्ट हो जाएगी। ठीक है, और ये कैसा हो जाएगा? विदाउट सेल वॉल। ये भी कैसा हो जाएगा? Without cell wall. इन दोनों सेल्स को हम लोग बोलते हैं नेकेड प्रोटोप्लास्ट। क्या बोलते हैं? Naked protoplast.
प्रोटोप्लास्ट का मीनिंग होता है सेल विदाउट सेल वॉल, एक ऐसा सेल जिसकी सेल वॉल खत्म हो गई। So basically cell without cell wall, cell without cell wall, इसको क्या बोलते हैं? प्रोटोप्लास्ट। क्या बोलते हैं? प्रोटोप्लास्ट। सो सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन में पोटैटो लेना है, टोमेटो लेना है और इनको सेलुलेज एंजाइम देना है, मतलब ये सेल लेना है। <laughs> यहाँ पे फ्रूट नहीं लेना बेटा, सेल लेना है। तो सेल लिया, टोमेटो का सेल, पोटैटो का सेल लिया और उसको सेलुलेज एंजाइम दिया। So I should make sure that I am making the arrows right. तो सो क्या होता है, सेलुलोज देने से इन दोनों का क्या बन जाएगा? Naked protoplast. अब ये जो नेकेड प्रोटोप्लास्ट है इसको फ्यूज कराना है, मतलब दो वेजिटेटिव सेल्स को फ्यूज कराना है, ठीक है। सो नेकेड प्रोटोप्लास्ट को फ्यूज कराना है। अब ये फ्यूजन अपने से नहीं होता, ऐसा नहीं है कि सेल लाओगे वो दे आर नॉट स्टिकी कि आप उसको साथ लाओगे वो फ्यूज कर जाएगा, ऐसा नहीं है। इन दोनों सेल को फ्यूज कराने के लिए केमिकल्स का यूज करना पड़ता है। Let us call them fusogen. जो केमिकल फ्यूजन कराते हैं उनको क्या बोलते हैं? फ्यूजोजेंस। Fusogens might include certain chemicals like, एक का एग्जांपल क्या हो गया? पेग। पेग मतलब पॉलीएथिलीन ग्लाइकॉल। क्या? पॉलीएथिलीन ग्लाइकॉल, ठीक है, पॉलीएथिलीन ग्लाइकॉल पेग, ठीक है। अब ऐसा करने से ये दोनों फ्यूज हो जाएँगे, मतलब एक ऐसा सेल बनेगा जिसके अंदर पहली बात तो पोटैटो की भी क्रोमोसोम रहेंगी और टोमेटो की भी क्रोमोसोम रहेंगी, एक ऐसा सेल बनेगा। अब इसको हम, इसको कुछ नाम देना पड़ता है। सो लेट अस से इस, इस सेल का नाम हो गया सोमैटिक हाइब्रिड। क्या नाम हो गया? Somatic hybrid. अभी इसके पास सेल वॉल नहीं है, लेकिन ये सेल्स अपनी सेल वॉल बना लेगा बाद में। सो इवेंचुअली ये सेल क्या करेगा, अपनी सेल वॉल बना लेगा। तो ये जो सोमैटिक हाइब्रिड है ये अपनी सेल वॉल बना लेगा और सेल वॉल बनाने के बाद ये मैच्योर होकर के प्लांट बना लेगा और इस प्लांट को ना हम लोग टोमेटो बोलेंगे ना हम लोग पोटैटो बोलेंगे, क्योंकि ये दोनों के बीच का है, इसलिए इसको क्या बोल देते हैं? पोमैटो। क्या बोल देते हैं? पोमैटो, ठीक है। अब एटो तो दोनों में है, लेकिन इधर पो है उधर टो है, ठीक है। सो टोमेटो तो वही था, इसलिए क्या नाम रख दिया? पोटैटो। पोटैटो और टोमेटो का मिला के पोमैटो, जोमैटो नहीं पोमैटो, ठीक है। सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन बेसिकली मींस कि दो वेजिटेटिव सेल्स का या फिर let us से सोमैटिक सेल्स का सेल वॉल डाइजेस्ट करो, उनका नेकेड प्रोटोप्लास्ट बनाओ। प्रोटोप्लास्ट मींस सेल जिसके पास सेल वॉल हट गई है उसको क्या बोलते हैं? प्रोटोप्लास्ट, ठीक है। अब ये प्रोटोप्लास्ट अपने से फ्यूज नहीं करते, इनको फ्यूज कराना पड़ता है by using chemicals, class of chemicals called fusogens. Fusogen इसको फ्यूज कराएँगे तो सोमैटिक हाइब्रिड सेल बनेगा, उसमें नेचुरली बाद में सेल वॉल आ जाएगी। अब इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Somatic hybrid. प्रोसेस को क्या बोलते हैं? Somatic hybridization. Somatic hybridization एक नॉवेल स्ट्रेटेजी है इस तरह से दो डिजायर्ड कैरेक्टर वाले ऑर्गेनिजम्स स्पेशली प्लांट्स को कंबाइन करने की। अब जनरली ऐसा करने से मुझे तो पर्सनली पोटैटो और टोमेटो अलग ही अलग पसंद है। अब ये दोनों साथ में हो जाए तो ऐसा क्या कुछ बहुत बड़ा तो नहीं हो जाएगा, लेकिन ये जस्ट टू टेल कि ऐसा भी हो सकता है, ये प्रोसेस के बारे में एनसीईआरटी में डिस्क्रिप्शन है कि such things can also happen, ठीक है। ऐसा नहीं है कि this is very, uh, economically flourishing, मतलब ऐसा करने से कुछ बहुत बड़ा चेंज आ जाएगा दुनिया में, नहीं। Even pomato is a flop crop, ठीक है। सो बेसिकली इससे ऐसा नहीं है कि कोई बहुत बड़ा चेंज आ गया दुनिया में। सो एनसीईआरटी ने क्या लिखा है, देखो एनसीईआरटी की लैंग्वेज थोड़ी सी इंटरेस्टिंग है। Scientist have even isolated single cells from plant after digesting their cell walls have been able to isolate naked protoplast surrounded by pla-, अच्छा, प्रोटोप्लास्ट में सेल विदाउट सेल वॉल है, लेकिन सेल मेम्ब्रेन तो रहेगा ना। Next, isolated protoplast from two different varieties of plant, each having desirable characters, can be fused to get hybrid protoplast, which will further be grown to form new plant. तो हाइब्रिड प्रोटोप्लास्ट नेचुरली बाद में सेल वॉल बना लेगा, उससे नया प्लांट भी बन सकता है बिकॉज ऑफ टोटिपोटेंसी, ठीक है। These hybrids are called somatic hybrids, while the process is called somatic hybridization, ठीक है, very good. Now imagine a situation जहां पे प्रोटोप्लास्ट ऑफ टोमेटो को फ्यूज कर दिया जाए पोटैटो के साथ और to form a new hybrid plant combining tomato potato. This is very funny. Well, uh, this has been achieved resulting in formation of pomato. लेकिन unfortunately this plant did not have all desired combinations of character for its commercial utilization. तो उतना अच्छा नहीं है. Nobody likes pomato. ठीक है. Uh, is there any alternative path to our understanding of genetics? मतलब फार्मर्स को हेल्प कर सकते हैं क्या किसी और तरीके से? ठीक है. सो इसके बाद क्या नाम आया? जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स, ठीक है, जीएमओ, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स में क्या करेंगे? ऑब्वियसली डिजायरेबल जीन को ला करके प्लांट्स का ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे, वो प्लांट क्या हो जाएगा? रिकॉम्बिनेंट हो जाएगा। So genetically modified plants are basically recombinant plants. अब मेन गोल क्या है, आखिर क्या-क्या करना चाहते हैं, वो यहाँ पे लिखा हुआ है। These are main goals. ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं इससे कि जीएमओ प्लांट बनाने का आखिर मेन गोल क्या है, ठीक है। तो एक गोल क्या हो सकता है? Made crop more tolerant to abiotic stress. Abiotic stress मतलब फिजिकल स्ट्रेस, स्ट्रेस मतलब अनफेवरेबल सिचुएशन, ठीक है। सो एबायोटिक स्ट्रेस क्या हो जाएगा? वेरी कोल्ड, ठीक है। और क्या हो जाएगा? ड्रॉट, ड्रॉट मतलब वाटर स्ट्रेस, पानी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट सॉल्ट मतलब सलाइनिटी बढ़ गई, सॉइल, सॉइल के अंदर सोल्यूट्स का कंसंट्रेशन बढ़ गया, सोडियम बढ़ गया, कैल्शियम बढ़ गया, मिनरल टॉक्सिसिटी बोलते हैं। नेक्स्ट हीट, हीट मतलब गर्मी बढ़ गई, ठीक है। सो अगर ये सारी चीजें बढ़ जाएंगी, सो प्लांट्स, कुछ प्लांट्स होते हैं जो बहुत ज्यादा सेंसिटिव होते हैं। Some plants are very sensitive to salinity, some are very sensitive to frosting in cold weather, some are very sensitive to temperature stress. लेकिन बेसिकली अगर उन प्लांट्स के अंदर थोड़ा बहुत चेंज कर दिया जाए, let us make them genetically modified, तो they will become more tolerant to these conditions. Next फिर क्या आ गया, reduced reliance on chemical pesticides. Reliance का यहाँ पे मतलब है डिपेंडेंस, ठीक है। सो डिपेंडेंस ऑन पेस्टिसाइड्स कम हो जाए, मतलब प्लांट्स नेचुरली क्या हो जाए, पेस्ट रेजिस्टेंट, ठीक है, स्ट्रेस रेजिस्टेंट, वही पेस्ट रेजिस्टेंट क्रॉप्स। जैसे इसमें अभी कुछ एग्जांपल आएगा, बीटी कॉटन, ठीक है। Next, help to reduce post harvest harvest losses. Post harvest मतलब जब पेड़ से जो फ्रूट है या फिर जो भी उसका वैल्यूएबल पार्ट है उसको जब हटा लिया जाता है तो वो जल्दी पेरिश हो जाता है, मतलब खराब हो जाता है, ठीक है। सो शेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए फॉर एग्जांपल शुगर केन की शेल्फ लाइफ बहुत कम है, कटने के बाद वो एक हफ्ता चलता है, तो उसको कटने के बाद अगर वो एक हफ्ते से बढ़ करके एक महीना हो जाए तो अगर उसकी शेल्फ लाइफ बढ़ा दो, पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस कम, तो again it will it will be a good economic gain. Next, increased efficiency of mineral usage by plants. मतलब मिनरल को प्लांट क्या करता है, अपटेक करता है, लेकिन कुछ प्लांट क्या करते हैं, मिनरल को हद से ज्यादा अपटेक कर लेते हैं, ठीक है, हद से ज्यादा अपटेक करने से टॉक्सिसिटी हो जाती है। सो, अगर प्लांट जो है is very sensitive to toxicity of minerals, क्योंकि प्लांट हद से ज्यादा एब्जॉर्ब कर ले रहा है और फिर सॉइल में भी खत्म हो जा रहा, खुद उसमें ज्यादा भी हो जा रहा, so this is generally harmful. इससे सॉइल की फर्टिलिटी कम होती है और प्लांट में टॉक्सिसिटी हो जाती है। तो increased efficiency of mineral usage मतलब प्लांट्स मिनरल ज्यादा उठाए नहीं, कम ही मिनरल उठाए, लेकिन उसका यूज अच्छे से करे, ठीक है। Next, enhance nutrition value. For example ये तो बार बार नीट में आया, गोल्डन राइस। गोल्डन राइस एक जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है जिसमें क्या ज्यादा है, विटामिन ए, ठीक है। सो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप का एक एग्जांपल, नाम क्या आ गया, गोल्डन राइस। और गोल्डन राइस कोई आर्टिफिशियल हाइब्रिड नहीं है, कोई वाइल्ड वैरायटी नहीं है, ये कोई नेचुरली क्रिएटेड प्लांट नहीं है, ये जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट है और इसमें विटामिन ए ज्यादा होता है। So vitamin A enriched golden rice is an example of GM crop. अब जीएम क्रॉप को tailor made plant to supply alternative resources to industries, मतलब प्लांट को, जैसे कुछ प्लांट होते हैं ना जो स्टार्च बनाते हैं तो वो हद से ज्यादा स्टार्च बनाए, कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो फ्यूल वुड बनाते हैं या फिर ऐसा केमिकल्स बनाते हैं, ऐसे फाइबर बनाते हैं जो फ्यूल की तरह यूज हो सके। नेक्स्ट, बहुत से प्लांट होते हैं जिससे मेडिसिन निकलती है, ठीक है। सो आज के टाइम पे भी majority of Ayurvedic medicine as well as allopathic medicine, उनका सोर्स क्या है, प्लांट है। Next, some of the applications of biotechnology come from this guy, ठीक है। अब यहां से मैं आपको थोड़ा बोर्ड वर्क करके समझाना चाहता हूं, ठीक है। बैसिलस थुरिंजिएंसिस, ठीक है, बैसिलस थुरिंजिएंसिस।
बैसिलस थुरिंजिएंसिस, ठीक है। शॉर्ट में इसको क्या बोलते हैं? बीटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बीटी, बैसिलस थुरिंजिएंसिस। एक रॉड शेप्ड बैक्टीरिया है। क्या है ये? रॉड शेप्ड यू बैक्टीरिया है, ठीक है। ये rod shaped bacteria obviously. Bacillus thuringiensis एक रॉड है, रॉड शेप्ड बैक्टीरिया है आई मीन। अब ये जो बैसिलस थुरिंजिएंसिस है, इसके कुछ स्ट्रेन्स, कैसे स्ट्रेन्स? सम स्ट्रेन्स एक टॉक्सिन बनाते हैं। वो टॉक्सिन ये बैक्टीरिया प्रोटॉक्सिन के फॉर्म में बनाता है, उसको हम लोग बोलते हैं बीटी प्रोटॉक्सिन, बीटी प्रोटॉक्सिन, ठीक है। मेरी बात ध्यान से सुनना। बैसिलस थुरिंजिएंसिस एक बैक्टीरिया है, वो बैक्टीरिया के कुछ स्ट्रेन, सारे बैक-, सारे बैसिलस थुरिंजिएंसिस नहीं, वो बैक्टीरिया के कुछ कुछ स्ट्रेन्स क्या बनाते हैं? बीटी प्रोटोटॉक्सिन। अब ऑब्वियसली बीटी प्रोटोटॉक्सिन बनाने के लिए इनके पास क्या होना चाहिए? बीटी जीन, ठीक है। अरे कोई भी चीज बनाने के लिए उसका सिंथेसिस पाथवे होता है, उसका एंजाइम होता है, तो उसका जीन होता है ना बेसिकली, ठीक है। सो बैसिलस थुरिंजिएंसिस के पास एक जीन है जिसका नाम है बीटी जीन। कुछ कुछ स्ट्रेन्स में वो जीन एक्सप्रेस होके क्या बनाता है? बीटी प्रोटोटॉक्सिन। नेक्स्ट, अब ये जो बीटी प्रोटोटॉक्सिन है ये इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टीज का है। मतलब अगर इस बीटी प्रोटोटॉक्सिन को इंसेक्ट का लार्वा खा जाए, yummy, ingested by insect larva, अगर इंसेक्ट का लार्वा ये बीटी प्रोटोटॉक्सिन को खा जाए, ठीक है, ingested by insect larva, so ये कहां पहुंचेगा? गट में पहुंचेगा, ठीक है। और गट में इसको कैसा पीएच मिलेगा? अल्कलाइन पीएच मिलेगा। गट के अंदर इसको कैसा पीएच मिलेगा बेटा? अल्कलाइन पीएच। तो ध्यान से सुनना, बैसिलस थुरिंजिएंसिस या फिर बीटी एक रॉड शेप बैक्टीरिया है जिसके कुछ स्ट्रेन्स में बीटी जीन एक्सप्रेस होता है। क्या होता है? एक्सप्रेस। और बीटी जीन जब एक्सप्रेस होता है तो क्या बनता है? बीटी प्रोटॉक्सिन। अभी ये एक्टिव नहीं है, ये इनएक्टिव टॉक्सिन है। ये कैसा टॉक्सिन है? इनएक्टिव टॉक्सिन है, इनएक्टिव टॉक्सिन है, ठीक है। जब इस इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन को जो बैक्टीरिया ने बनाया, इस इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन को अगर इंसेक्ट का लार्वा खा लेता है, इंसेक्ट का लार्वा खा लेता है, ठीक है, कैसे खा लेता है I don't know, लेकिन खा लेता है, ठीक है। सो ये कहां पहुंचेगा? उसके गट में पहुंचेगा। और गट में कैसा पीएच मिलेगा? अल्कलाइन पीएच मिलेगा। इस अल्काइन, अल्कलाइनिटी में ये जो प्रोटॉक्सिन है ये एक्टिव हो जाता है। क्या हो जाता है? क्या बन जाता है? BT toxin. BT toxin by the sense of the word is active toxin. क्या है ये? एक्टिव टॉक्सिन है, ठीक है। और ये जो एक्टिव टॉक्सिन है ये किसको बाइंड करेगा? याद रखना एनसीईआरटी में लिखा है मिड गट, क्या? Mid gut epithelial cells.
Mid gut epithelial cells. और एपिथेलियल सेल्स को ये किल कर देगा मिड गट के, जिसके बाद वहाँ पे फरोज बन जाएँगे, अपर्चर्स बन जाएँगे, मतलब कोरोड हो जाएगा म्यूकोसा, जिसकी वजह से इंसेक्ट मर जाएगा, स्वेलिंग हो जाएगी, ठीक है। सो बेसिकली ये जो इसकी कंडीशन है वो ये है, टॉक्सिसिटी क्या है कि बैसिलस थुरिंजिएंसिस जिसको बीटी बोलते हैं वो एक रॉड शेप बैक्टीरिया है, उसके कुछ स्ट्रेन्स बनाते हैं बीटी जीन, और बीटी जीन एक्सप्रेस करते हैं, बनाते हैं बीटी प्रोटॉक्सिन। ये प्रोटॉक्सिन इनएक्टिव है, इसलिए बीटी के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। फॉर बैसिलस थुरिंजिएंसिस ये जो बीटी टॉक्सिन है इसका कोई इफेक्ट नहीं है, क्योंकि ये जो बीटी टॉक्सिन है ये इनएक्टिव टॉक्सिन है। नेक्स्ट, अगर इसको लार्वा इंसेक्ट का इंजेस्ट कर ले तो उसकी मौत आ जाती है। कैसे आ जाती है? क्योंकि वो प्रोटॉक्सिन अल्कलाइन कंडीशन में एक्टिव होकर के एक्टिव टॉक्सिन बना लेता है और ये मिडगट एपिथेलियल सेल्स को बाइंड कर लेता है, जिसकी वजह से क्या होता है, सेल लिसिस मतलब सेल फट जाता है, ठीक है, स्वेलिंग हो जाती है, ठीक है, और फरोज बन जाते हैं, फरोज बन जाते हैं, ऐसा बोलो होल्स बन जाते हैं, ठीक है। इसकी वजह से इंसेक्ट मर जाता है। याद रखो इंसेक्ट का लार्वा ही मर जाता है, इंसेक्ट लार्वा डाइज, ठीक है। नाउ अभी बात करेंगे कौन-कौन से इंसेक्ट के ऑर्डर्स को ये अफेक्ट करता है। तो यहाँ पे तीन, अच्छा इंसेक्टा तो क्लास है ना, फाइलम आर्थ्रोपोडा, क्लास इंसेक्टा, और यहाँ पे तीन ऑर्डर्स हैं इंसेक्ट के जिसको ये अफेक्ट करता है, ठीक है। सो कौन-कौन से इंसेक्ट को ये अफेक्ट करता है? सबको अफेक्ट नहीं करता बेटा, तीन क्लास को अफेक्ट करता है। पहला वाला कौन सा? लेपिडोप्टेरा, ठीक है। देखो ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है, it is clearly given in NCERT, so ऐसा नहीं है कि मैं कुछ आउट ऑफ एनसीईआरटी बता रहा हूँ, ठीक है। क्या दिया हुआ है? Some applications of biotech in agriculture you will study in detail is production of pest resistant plant, insect larva resistant plant, ठीक है। यहाँ पे एक बैक्टीरिया होता है बैसिलस थुरिंजिएंसिस, शॉर्ट में बीटी बोलते हैं। इसके पास बीटी टॉक्सिन का जीन होता है, has been clone from bacteria, और इसको प्लांट में डाल दिया गया, जेनेटिकली इंजीनियर्ड प्लांट में, BT cotton, BT corn, BT rice, ठीक है। लेकिन याद रखना कि इंडिया में अभी एडिबल प्लांट्स में ये नहीं जाता है, बीटी कॉटन एडिबल नहीं है तो इसकी फार्मिंग होती है, बाकी सबकी जो एडिबल वाले हैं इसकी फार्मिंग इंडिया में नहीं होती है। अब बीटी कॉटन का केस देखो, बैसिलस थुरिंजिएंसिस के कुछ स्ट्रेन्स क्या बनाते हैं? प्रोटीन बनाते हैं। तो ये जो बीटी टॉक्सिन है क्रिस्टलिन प्रोटीन होता है, ठीक है। ये इंसेक्ट को किल कर सकता है। कौन कौन से इंसेक्ट के ऑर्डर को? लेपिडोप्टेरन्स, ठीक है, कोलियोप्टेरन्स और डिप्टेरन्स, ठीक है। तो यहाँ पे वही मैं लिख रहा था, लेपिडोप्टेरन्स, ठीक है, कोलियोप्टेरन्स, ठीक है, और कौन से इंसेक्ट को, ठीक है, डिप्टेरन्स, ठीक है। लिविंग वर्ल्ड चैप्टर में एक टेबल है ह्यूमन का, मैंगो का, हाउस फ्लाई का और, और वीट का, उसका ये टैक्सोनॉमिक हायरार्की दिया हुआ है। उसमें भी याद रखो कि हाउस फ्लाई का, मुस्का डोमेस्टिका का जो क्लास है वो इंसेक्टा है, लेकिन ऑर्डर जो है वो क्या है, डिप्टेरा है। सो डिप्टेरा क्या है? डिप्टेरा एक इंसेक्टा का ऑर्डर है जिसमें क्या आते हैं, फ्लाइज आते हैं, including house fly, fruit fly, Drosophila भी डिप्टेरा है। नेक्स्ट और क्या आता है, मॉस्किटोज, मच्छर, ठीक है, मॉस्किटो, ठीक है। नेक्स्ट कोलियोप्टेरन्स, कोलियोप्टेरन्स में कौन आता है बेटा, बीटल्स, ठीक है, बीटल्स। नेक्स्ट लेपिडोप्टेरन्स, इसमें यहाँ पे देखो दो के नाम लिखे हुए हैं, ठीक है, एक बड वॉर्म है टोबैको का और एक आर्मी वॉर्म है, ठीक है, एक बड वॉर्म है और दूसरा आर्मी वॉर्म है, ठीक है। सो टोबैको बड वॉर्म इसका एक एग्जांपल है लेपिडोप्टेरन का, बड वॉर्म, और दूसरा कौन सा, आर्मी वॉर्म, ठीक है, आर्मी वॉर्म, ठीक है। नाउ बैसिलस थुरिंजिएंसिस का टॉक्सिन इन सारे इंसेक्ट्स को अफेक्ट करता है। इसका मतलब ये जो बीटी टॉक्सिन है ये इंसेक्टिसीडल है, क्या है, इंसेक्ट को किल करता है। तो ये क्या हुआ, इंसेक्टिसीडल, और ये बेसिकली प्रोटीन है, तो क्या हुआ, insecticidal protein. Protein generally crystalline होते हैं, क्या होते हैं, क्रिस्टलीन। तो ये इंसेक्टिसीडल प्रोटीन होने के साथ साथ क्रिस्टलीन है, इसलिए इसको शॉर्ट में क्या बोलते हैं, क्राई। क्राई मतलब रोना नहीं, क्राई मतलब क्रिस्टलीन, ठीक है ना, क्या बोलते हैं, क्रिस्टलीन, ठीक है। सो फिर से सुनो, बैसिलस थुरिंजिएंसिस के कुछ स्ट्रेन बीटी जीन एक्सप्रेस करके बीटी प्रोटॉक्सिन बनाते हैं। ये टॉक्सिन जब बदकिस्मत इंसेक्ट का लार्वा खा लेता है, और वो इंसेक्ट का लार्वा कैसा होना चाहिए, लेपिडोप्टेरा होना चाहिए, कोलियोप्टेरा होना चाहिए, डिप्टेरा होना चाहिए। कॉकरोच को कुछ नहीं होगा, कॉकरोच नियोप्टेरा है ना, वो दूसरा है। एनीवेज, तो ये सारे ये सारे ऑर्डर के इंसेक्ट अगर खा लेते हैं सो इनकी मौत आ जाती है, क्योंकि इनके गट में जाकर के बीटी टॉक्सिन क्या हो जाता है, एक्टिव हो जाता है। एक्टिव होने के बाद ये मिड गट एपिथेलियल सेल्स को किल कर देता है, जिसकी वजह से इंसेक्ट मर जाता है ट्रॉमा की वजह से। नाउ इंसेक्टिसीडल प्रोटीन जो होते हैं ये क्रिस्टलीन नेचर के होते हैं, यहाँ पे generally most proteins are crystalline, तो इनका नाम क्या पड़ा है, क्राई। अब जरा एनसीईआरटी देखो, एनसीईआरटी में बहुत सारा क्राई का नाम आया। अब देखो क्या लिखा है, actually BT toxin protein exist as protoxins, once insect ingest active toxin is, is बन जाता है उनके बॉडी में due to alkaline pH of gut which form soluble crystals. The activated toxin binds to surface of midgut epithelial cells, ठीक है, मिडगट याद रखना, create pores that will cause cell swelling and lysis, eventually cause death of insect larva.
अब ये बीटी टॉक्सिन जीन को कहाँ पे इंट्रोड्यूस करेंगे? प्लांट के अंदर, ताकि जो बीटी टॉक्सिन बैसिलस थुरिंजिएंसिस बना रहा था वही बीटी टॉक्सिन कॉटन प्लांट बनाने लगे। सो क्या हो रहा है? Specific BT toxin genes were isolated from Bacillus thuringiensis. BT से वो जीन निकाला और वो जीन किसको दे दिया? प्लांट को दे दिया। किसको दे दिया? कॉटन को। सो वो जीन का बीटी प्रोटॉक्सिन अब कॉटन बनाएगा। अब बीटी प्रोटॉक्सिन को लार्वा खाएगा और लार्वा जो है उसकी मौत आ जाएगी। ठीक है, क्या लिखा है? The choice of gene depends upon crop and targeted pest. अच्छा, ये जो बीटी प्रोटॉक्सिन है, this is not one toxin but a family of toxins. बहुत सारे टॉक्सिन्स होते हैं, ऑल टुगेदर क्या बोलते हैं? BT toxins. तो ऑब्वियसली इनका जीन भी अलग-अलग है। अब ध्यान से सुनो, BT toxins insect group specific है। जैसे फॉर एग्जांपल एक है क्राई वन ए सी, इसका नाम क्राई क्यों है? क्योंकि ये क्रिस्टलिन है। तो नाम क्या है? पहला वाला क्या है? The toxin is coded by a gene cry one A C. Cry one A C का नाम क्या है? क्राई। और बहुत सारे क्राई हैं, there are a number of them. For example, proteins encoded by the genes cry one A C and cry two A B control cotton bollworms, and that of cry one A B controls corn borer. ठीक है, सो अब हम लोग क्या करेंगे, ये जो सब ग्रुप लिखा ना, इसको भी समझना जरूरी है कि कॉर्न का बोरर के लिए कौन है? क्राई वन ए बी, और क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी किसके लिए? कॉटन बोलवॉर्म्स के लिए। लेकिन ये है सब क्या? ये है क्या? They are all cry proteins, ठीक है ना, क्योंकि ये सॉल्युबल क्रिस्टल बनाते हैं। सो जो क्राई प्रोटीन है ये दो तरह का हो गया, ठीक है। एक कौन सा, एक ग्रुप कौन सा है? क्राई टू ए सी, और दूसरा कौन सा है? क्राई टू ए बी, ठीक है। ये किसके लिए है? सॉरी, क्राई वन ए सी, ठीक है, क्राई वन ए सी, ठीक है। अब ये जो नाम पड़ा है ना, ये जो नाम पड़ा है cry one A C, cry two A B, these names, इसका लॉजिक क्या है, what does a mean, ये अपने लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। लेकिन ये किसको कंट्रोल करता है? क्राई वन ए सी और two A B, cotton budworm नहीं बेटा, बोल वॉर्म, क्या? बोल वॉर्म, ठीक है। और क्राई वन ए बी किसको कंट्रोल करता है? कॉर्न बोरर, कॉर्न बोरर, ठीक है। सो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि corn plant was infected with corn borer, what can be done to avoid it? So introduce cry one A B gene from some strain of Bacillus thuringiensis into corn plant to make BT corn, and BT corn will be resistant to corn borer.
ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब आगे तो बढ़ना ही पड़ेगा। यहाँ पे एक फोटो है without BT gene, with BT gene, ठीक है, ये हो गया। नेक्स्ट, अब यहाँ पे एक बहुत अच्छा सा कंसेप्ट आ रहा है जिसको मैं ओवर सिंप्लीफाई करके पढ़ाने जा रहा हूं। ये जो कंसेप्ट है इसको हम लोग बोलते हैं आरएनए इंटरफेरेंस। क्या बोलते हैं बेटा? आरएनए इंटरफेरेंस, ठीक है। So let us write down heading RNA interference, ठीक है, आरएनए इंटरफेरेंस, आरएनए इंटरफेरेंस। ये इंटरफेरेंस किसको बोलते हैं हम लोग? इंटरफेरेंस बोलते हैं जब दो चीजें जो है इंटरफियर करती हैं। जैसे फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस पढ़ा ना, ठीक है। सो आरएनए इंटरफेरेंस भी वही मतलब है। जैसे वाईडीएससी में क्या होता कि वेव फॉर्म्स इंटरसेक्ट करते हैं, वैसे यहाँ पे क्या हो रहा है, आरएनए आई में क्या हो रहा है, आरएनए इंटरसेक्ट करेगा, ठीक है। So RNA interference in short is called RNA I, ठीक है, आरएनए आई, आरएनए गई, ठीक है। और आरएनए आई में देखो क्या होगा, सिंपल है, बहुत सिंपल है, एक मॉडल बना के मैं आपको समझाता हूं, ठीक है। सो याद करो, सबसे पहले तो मान लेते हैं, let's assume this is a eukaryotic cell, which is not very hard to assume. तो ये क्या हो गया, ये एक यूकैरियोटिक सेल हो गया, गुड लुकिंग यूकैरियोटिक सेल। ये क्या है, यूकैरियोटिक सेल। यूकैरियोटिक सेल के पास क्या ही होता है, न्यूक्लियस होता है ना। तो ये क्या है, यूकैरियोटिक सेल का न्यूक्लियस, सेल का न्यूक्लियस, ठीक है। सेल के न्यूक्लियस में कुछ तो होता ना, डीएनए से क्या बनता है, आरएनए, ठीक है। सो यहाँ पे डीएनए है, लेट अस से ये क्या है, डीएनए है, ठीक है। इस डीएनए से ट्रांसक्रिप्शन होके क्या बनता है, आरएनए। एमआरएनए बनाने के लिए, एमआरएनए बनाने के लिए आरएनए पॉलीमरेज कौन सा यूज होता, आरएनए पॉलीमरेज टू, कौन सा, आरएनए पॉलीमरेज टू, पढ़ा ना एमबीआई में, ठीक है, कोई बात नहीं। यूकैरियोटिक सेल के सेल न्यूक्लियस में न्यूक्लियर आरएनए पॉलीमरेज टू का यूज करके डीएनए सेगमेंट्स का क्या होता है, ट्रांसक्रिप्शन यूनिट में डीएनए सेगमेंट्स के स्ट्रक्चरल जीन का ट्रांसक्रिप्शन होता है, जिससे क्या बनता है, एमआरएनए, ठीक है। सो ये मैसेंजर आरएनए होता है। फिर इसकी प्रोसेसिंग, ऑब्वियसली ये बनता है एचएनआरएनए के फॉर्म में, फिर इसकी प्रोसेसिंग भी होती है, capping, tailing, polyadenylation. So RNA polymerase यहाँ पे प्लस प्रोसेसिंग होने के बाद ये क्या बनता है, एमआरएनए। और ये किसके लिए तैयार है, ये ट्रांसलेशन के लिए तैयार है, इसलिए ये क्या करता है, एग्जिट करता है न्यूक्लियस से। और ये एमआरएनए कहाँ जाता है, साइटोप्लाज्म में। ये क्या है, एमआरएनए। अब ये एमआरएनए कैसा है, सिंगल स्ट्रैंडेड। कैसा है, single stranded, and it is ready to be translated. ठीक है, तो ध्यान से सुनो, आरएनए इंटरफेरेंस में अभी तक मैंने क्या बताया, लेट्स से कि we have a eukaryotic cell, एक यूकैरियोटिक सेल है, उस यूकैरियोटिक सेल में न्यूक्लियस है, उस न्यूक्लियस में डीएनए के ट्रांसक्रिप्शन से आरएनए पॉलीमरेज टू का यूज करके मैसेंजर आरएनए बना। अब ये मैसेंजर आरएनए कोडिंग है, अगर ये ट्रांसलेट होगा तो इससे प्रोटीन बनेगा, ठीक है। लेकिन आरएनए इंटरफेरेंस में एक दूसरा आरएनए जो कि इससे कॉम्प्लीमेंट्री होगा आके इससे इंटरफेयर कर जाएगा। अब मैं इसको सिंप्लीफाई करके बता रहा हूं, देखो इसका जो मॉडल है वो थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड है, involving enzymes like dicer and dsRNA, but यहां मैं उसको ओवर सिंप्लीफाई करके एनसीईआरटी के लेवल पे बता रहा हूं, ठीक है। सो बेसिकली आरएनए इंटरफेरेंस में क्या होता है, जो एमआरएनए बना इसके साथ एक दूसरा आरएनए इंटरफेयर कर जाएगा। ये जो दूसरा आरएनए येलो कलर से मैंने बनाया, इस आरएनए का नाम होता है साइलेंसर आरएनए, ठीक है। इसको हम लोग शॉर्ट में एसआई आरएनए भी बोलते हैं। एसआई का शॉर्ट फॉर्म साइलेंसर नहीं है, एसआई का शॉर्ट फॉर्म है स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनए, ठीक है, क्योंकि ये छोटा होता है और ये इंटरफियर करता है, ठीक है। और देखो ये क्या कर लेगा, इस वाले एमआरएनए के साथ बेस पेयर करके एमआरएनए को क्या कर देगा, डीएस, डीएसआरएनए बना देगा। और ये डीएसआरएनए ट्रांसलेटेबल नहीं है, ये कैसा है, अनट्रांसलेटेबल है। हम सबको मालूम है कि ट्रांसलेट होने के लिए अनट्रांसलेटेबल, हाँ ओके, ट्रांसलेट होने के लिए एमआरएनए को क्या होना चाहिए, सिंगल स्टैंडर्ड। कोई बात नहीं, आरएनए इंटरफेरेंस में जो एमआरएनए बना उसके साथ साइलेंसर आरएनए लग गया, एसआईआरएनए लग गया, जिससे आरएनए क्या हो गया, डीएसआरएनए, और ट्रांसलेशन नहीं हुआ, मतलब आरएनए साइलेंस हो गया, शांत हो गया, चुप हो गया, ठीक है। अब ऐसा क्यों हुआ, what has caused RNA interference? So RNA interference में अगर आप नोटिस करो तो मेन इंट्रूडर साइलेंसर आरएनए है। चलो ये तो ठीक है, डीएनए से बना एमआरएनए, ये कहां से आया, साइलेंसर आरएनए का सोर्स क्या है? सो याद रखो बेटा, याद रखो कि सोर्स ऑफ जो साइलेंसर आरएनए होता है, let's say source of siRNA, NCERT ने बोला ये दो चीजें हो सकती हैं। सबसे पहले ये कोई आरएनए वायरस हो सकता है, और नंबर टू, नंबर टू ये कोई आरएनए ट्रांसपोजॉन हो सकता है। क्या हो सकता है, आरएनए ट्रांसपोजॉन, ठीक है। आरएनए ट्रांसपोजॉन का दूसरा नाम है रेट्रो ट्रांसपोजॉन। वेरी गुड, तुम्हें कुछ नहीं समझ में आया, let me try to explain, ठीक है। आरएनए इंटरफेरेंस में एमआरएनए साइलेंस हो गया, किसने किया, silencer RNA. Silencer RNA single stranded RNA है जो कि एमआरएनए के साथ कॉम्प्लीमेंट्री है, और वो क्या कर लिया, बेस पे, जिससे बन गया डीएसआरएनए। डीएसआरएनए अनट्रांसलेटेबल है, मतलब ट्रांसक्रिप्शन हुआ मगर ट्रांसलेशन नहीं हुआ।
देखो ना, ट्रांसक्रिप्शन हुआ, एमआरएनए बना, लेकिन एमआरएनए ट्रांसलेट नहीं हुआ। सो ट्रांसक्रिप्शन हुआ मगर ट्रांसलेशन नहीं हुआ। इसको हम लोग बोलते हैं पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल जीन साइलेंसिंग। क्या बोलते हैं? पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल जीन साइलेंसिंग, या फिर in short as an acronym PTGS। So RNA interference का दूसरा नाम क्या है? पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल जीन साइलेंसिंग। मतलब ट्रांसक्रिप्शन हुआ मगर ट्रांसलेशन नहीं हुआ, क्योंकि एमआरएनए डबल स्टैंडर्ड हो गया because of base pairing with silencer RNA which is complementary to at least some regions of some important regions of messenger RNA। ठीक है, नाउ इस साइलेंसर आरएनए का सोर्स क्या है? अच्छा, एमआरएनए का सोर्स तो डीएनए है ना, उसके ट्रांसक्रिप्शन से आया ना, लेकिन साइलेंसर आरएनए का सोर्स क्या है? ये दो हो सकता है, आरएनए वायरस या फिर कोई आरएनए ट्रांसपोजॉन। अब ध्यान से सुनो, आरएनए वायरस का केस तो सिंपल है कि कोई आरएनए वायरस होगा, वो आ जाएगा और डायरेक्ट उसका जो आरएनए है वो किसका काम करेगा? साइलेंसर का काम करेगा। ठीक है, सो आरएनए क्या हो जाएगा? साइलेंस हो जाएगा। कोई बात नहीं, ये एक केस हो गया। Number two, what about this case, RNA transposon? ये समझना पड़ेगा अपने को। सो याद रखो कि बेसिकली ये मान लो कि डीएनए है, ये ह्यूमन का क्या है? डीएनए, या किसी भी यूकैरियोट का क्या है? डीएनए है। अब यूकैरियोट के जीनोम में एक खास फीचर होता है कि यूकैरियोट का ये जो डीएनए है ये ट्रांसपोजेबल होता है, मतलब ये डीएनए यहां से निकल के इधर कहीं जाके लग सकता है। सो मान लो ये डीएनए इधर से निकला और बड़ी आशाओं के साथ यहां जाके लग गया। सो यहां पे तो अब ये नहीं रहेगा ना, तो यहां से ये क्या हो चुका है? डिलीट हो चुका है और यहां आके लग चुका है। सो यहां पे मैं इसको थोड़ा शो कर दे रहा हूं, यहां से निकला और इधर को जाके लग गया। ठीक है, इधर को जाके लग गया। तो पहले ये डीएनए कहाँ हुआ करता था? यहां। अभी ये कहाँ आ गया? यहां। सो ये जो फ्रेगमेंट है डीएनए का, जो इधर से इधर उड़ी मारा, जंप मारा, इसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसपोजॉन। इसके तीन नाम है। पहला नाम क्या है? ट्रांसपोजॉन। ट्रांसपोजॉन और फिनोमेना को बोलते हैं ट्रांसपोजिशन, क्योंकि यहां से पोजीशन इसकी चेंज हो गई, यहां आ गया, यहां से लोकस इसका बदल गया, यहां आ गया, लिंकेज ग्रुप इसका बदल गया, यहां से यहां आ गया। सो इसको क्या बोलते हैं? ट्रांसपोजॉन, या फिर इसी को बोलते हैं लेमैन्स लैंग्वेज में जंपिंग जीन्स। क्या? जंपिंग जीन्स, क्योंकि ये इधर से उड़ के इधर आ गया। ठीक है, नेक्स्ट इसी को हम लोग बोलते हैं मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट्स।
क्या बोलते हैं? मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट्स, ठीक है। सो बेसिकली जो डीएनए होता है यूकैरियोट का, उसमें एक फीचर होता है जिसका नाम होता है ट्रांसपोजिशन या फिर ट्रांसपोजॉन। अब पूरा का पूरा डीएनए ट्रांसपोजॉन नहीं है, उसका एक रीजन क्या है वो ट्रांसपोजॉन है। ह्यूमन जीनोम में बहुत बड़ा फ्रेगमेंट ट्रांसपोजेबल है, मतलब इधर से उधर जा सकता है, मतलब मोबाइल है, ठीक है। सो डीएनए का ये सेगमेंट इधर से निकल के यहाँ जाके लग गया, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? ट्रांसपोजिशन। और इस सेगमेंट को क्या बोलते हैं? Transposon. Let us call them jumping genes, ठीक है। अब ये जंपिंग जीन्स का दो मैकेनिज्म है, पहला मैकेनिज्म सुनना, दूसरा मैकेनिज्म सुनना। तो जो पहला मैकेनिज्म है, मैकेनिज्म वन, मैकेनिज्म वन, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं डीएनए ट्रांसपोजॉन। क्या बोलते हैं? डीएनए ट्रांसपोजॉन। ये सिंपल है, इसमें कोई भी खतरे वाली बात नहीं, खतरा मतलब कोई भी दिमाग लगाने वाली बात नहीं है। बेसिकली क्या होगा, ये होगा डीएनए और डीएनए में से एक सेगमेंट यहाँ से निकलेगा, किसके फॉर्म में? डीएनए के फॉर्म में, ऐसा, ठीक है, और ये जा करके इधर लग जाएगा ऐसा। तो कुछ नहीं हुआ, पहले भी डीएनए था, जब ये निकला तो फ्री स्टेट में भी डीएनए और लग भी गया कहाँ, वहाँ पे भी डीएनए के फॉर्म में। ऑब्वियसली इसको कुछ प्रोटीन्स हेल्प करेंगे निकलने में और लगने में। सो इसको आप बोल सकते हो बेसिकली डीएनए स्प्लाइसिंग। यहाँ से कट होके यहाँ पे लग गया, you can call it DNA splicing. DNA he cut हुआ ना, डीएनए ही लगा ना, ठीक है, कोई बात नहीं। सो पहला मैकेनिज्म क्या है, इधर से इधर आने का पहला तरीका क्या है? डीएनए ट्रांसपोजॉन। मतलब था भी डीएनए, निकला भी डीएनए, लगा भी डीएनए, इसको क्या बोलते हैं? डीएनए स्प्लाइसिंग या फिर डीएनए ट्रांसपोजॉन। जो दूसरा तरीका है, let us say mechanism two, mechanism, mechanism two, उसको बोलते हैं आरएनए ट्रांसपोजॉन। क्या बोलते हैं? आरएनए ट्रांसपोजॉन, आरएनए ट्रांसपोजॉन, ठीक है। आरएनए ट्रांसपोजॉन क्या चीज है देखो ना, इसमें कुछ इंटरेस्टिंग होता है। मान लो ये डीएनए और यहाँ पे ये डीएनए का फ्रेगमेंट है, ये डीएनए का फ्रेगमेंट ट्रांसक्रिप्शन करेगा। क्या करेगा? ट्रांसक्रिप्शन। और ट्रांसक्रिप्शन करके ये बना लेगा बेटा आरएनए। क्या बना लेगा? आरएनए। क्या बना लेगा? आरएनए, ठीक है। और ये जो आरएनए है, ये आरएनए वापस यहाँ जाके क्या करेगा? रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, और क्या बना लेगा? डीएनए। सो इस केस में भी डीएनए यहाँ से यहाँ गया ना, लेकिन इंटरमीडिएट क्या है? आरएनए। इस केस में डीएनए यहाँ से यहाँ गया, लेकिन डीएनए डीएनए के फॉर्म में गया, लेकिन इस केस में डीएनए आरएनए इंटरमीडिएट के फॉर्म में गया। डीएनए से ट्रांसक्रिप्शन होकर आरएनए बना और आरएनए से ट्रांस, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन होकर डीएनए बना। याद रखो ये आरएनए भी कैसा होता है? जनरली सिंगल स्ट्रैंड होता है और ये सोर्स ऑफ साइलेंसर आरएनए हो सकता है।
तो मैं एक कंसेप्ट अभी आपको बता रहा हूं जिसका नाम है ट्रांसपोजॉन। ट्रांसपोजॉन मतलब डीएनए का एक पार्ट इधर से निकल के इधर जाके लग जाएगा, from one position to another position. क्या बोलते हैं? ट्रांसपोजिशन, ट्रांसपोजॉन, जंपिंग जीन या फिर mobile genetic elements. A significant part of human genome is transposable, मतलब इधर से उधर जा सकता है। अब इसके दो तरीके हैं, पहला डीएनए के फॉर्म में जाए, डीएनए स्प्लाइसिंग, दूसरा डीएनए आरएनए बनाए और आरएनए वापस से डीएनए बनाए, मतलब पहले ट्रांसक्रिप्शन फिर रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। इस वाले को मैकेनिज्म टू को हम लोग बोलते हैं आरएनए ट्रांसपोजॉन। ये RNA transposon single stranded RNA intermediate से ट्रांसपोज होता है, मतलब डीएनए इधर से इधर जाता है लेकिन डीएनए नहीं बनता है, रादर बनता है सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए इंटरमीडिएट। ठीक है, नेक्स्ट, सो ये जो आरएनए ट्रांसपोजॉन है ये भी एसएसआरएनए बनाता है और it can also act as source of silencer RNA. So ultimately eukaryotes में आरएनए इंटरफेरेंस क्या है? जब डीएनए से आरएनए एमआरएनए बने लेकिन एमआरएनए प्रोटीन ना बना पाए तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग? उसको हम लोग बोलते हैं we call it RNA interference. ये आरएनए इंटरफेरेंस यूकैरियोट में होता है और generally it is involved with defence. अब how it is involved in defence is not a good thing to discuss at our level, लेकिन याद रखो it is involved in cellular defence, मतलब वायरस से बैक्टीरिया से बचाने के लिए इन्वॉल्व होता है। ठीक है, सो आरएनए इंटरफेरेंस में या फिर आरएनए आई में ट्रांसक्रिप्शन होता है मगर ट्रांसलेशन नहीं होता। ठीक है, सो डीएनए से एमआरएनए बना यूजिंग आरएनए पॉलीमरेज टू, फिर प्रोसेस हुआ और वो एग्जिट किया, साइटोप्लाज्म में गया, it was ready to produce protein, मतलब ये राइबोसोम के साथ जुड़ के प्रोटीन बनाने ही वाला था, लेकिन डीएसआरएनए बन गया। कैसे? एक दूसरा कॉम्प्लीमेंट्री साइलेंसर आरएनए आके एमआरएनए के साथ बाइंड करके उसको क्या बना दिया? डीएसआरएनए, विच इज अनट्रांसलेटेबल, मतलब ट्रांसलेशन नहीं होगा। अब ये जो सोर्स है साइलेंसर आरएनए का can be an RNA virus और can be a RNA transposon. RNA virus simple है, आरएनए वायरस आएगा, उसका जो आरएनए है वो साइलेंसर का काम करेगा। आरएनए ट्रांसपोजन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, इसलिए मैंने बताया कि डीएनए इधर से उधर जाता है, उसका एक तरीका क्या है, आरएनए बना के जाए, और ये single strand RNA can act as silencer. ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं आरएनए इंटरफेरेंस। ठीक है, अब इसका बायोटेक्नोलॉजी में यूज क्या है? अब ये तो अभी तो बायोलॉजी है ना, this is biology, where is biotechnology? So biotechnology में ये यूज है कि कुछ प्लांट्स को इंजीनियर करते हैं आरएनए इंटरफेरेंस का यूज करके। सो, पहले केस सुनो आप, केस क्या है? एक नेमाटोड है, नेमाटोड है, नेमाटोड समझते हो आप, राउंड वॉर्म, ठीक है, और ये राउंड वॉर्म है ऑब्वियसली, ठीक है। ये जो राउंड वॉर्म है इसका नाम है मेलेडोगाइनी। देखो नाम ही में आधा कंसेप्ट है, मेलेडोगाइनी। मेलोडी इतनी चॉकलेटी क्यों है? मेलेडोगाइनी इनकॉग्निशिया, इनकॉग्निटो नहीं, Incognita, Meloidogyne incognita. I hope that I have written the spelling right, ठीक है। नेमाटोड है, एक राउंड वॉर्म है, जैसे एस्केरिस राउंड वॉर्म है ना, वैसे ये भी एक राउंड वॉर्म है, इसका नाम क्या है? मेलोडोगाइनी इनकॉग्निशिया, ठीक है। ये रूट पैरासाइट है, कौन से प्लांट का? टोबैको का। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ रूट पैरासाइट ऑफ टोबैको। इसको तंबाकू के प्लांट के रूट बहुत पसंद है, ठीक है। सो ये रूट पैरासाइट ऑफ टोबैको है। बहुत से लोगों को टोबैको प्लांट की पत्तियाँ बहुत पसंद होती हैं, लेकिन इसको टोबैको प्लांट का रूट बहुत पसंद है, ठीक है। सो नेमाटोड राउंड वॉर्म है जिसका नाम है मेलेडोगाइनी इनकॉग्निशिया। ये रूट पैरासाइट है, लेकिन किसका? टोबैको का, ठीक है। अब ये टोबैको के प्लांट को एफेक्ट करेगा और टोबैको का प्लांट उससे एफेक्ट हो जाएगा, डिजीज हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या कॉज करता है? डिजीज कॉज करता है, लेकिन किसमें? टोबैको के रूट में, ठीक है। अब इस डिजीज से टोबैको को बचाना है, because tobacco is a cash crop, tobacco is money. तो लोगों ने टोबैको को बचाने के लिए एक आरएनए इंटरफेरेंस का यूज किया। अब क्या करते हैं, बेसिकली, बेसिकली मान लो कि मेलेडोगाइनी, मेलेडोगाइनी का डीएनए है, ये किसका डीएनए आरएनए बना रहे हैं? मैं मेलोडोगाइनी का। मान लो ये मेलेडोगाइनी का, मेलेडोगाइनी का डीएनए है, ठीक है ना, ये डीएनए है। और मेलेडोगाइनी के डीएनए से क्या बनेगा? मेलेडोगाइनी का एमआरएनए। और मेलेडोगाइनी के एमआरएनए से क्या बनेगा? मेलेडोगाइनी का प्रोटीन, ठीक है। तो ये क्या है? प्रोटीन। मान लो ये मेलेडोगाइनी का सेंट्रल डॉगमा है, ठीक है। मेलेडोगाइनी अपने डीएनए से आरएनए बना रहा है ट्रांसक्रिप्शन, अपने आरएनए से अपना प्रोटीन बना रहा है ट्रांसक्रिप्शन। अब क्या करेंगे, अब टोबैको प्लांट को जेनेटिकली इंजीनियर करेंगे। टोबैको प्लांट को क्या करेंगे? जेनेटिकली मॉडिफाई करेंगे, ताकि ये टोबैको प्लांट में क्या इंसर्ट हो जाए? नेमाटोड स्पेसिफिक जीन्स। मतलब ये जो नेमाटोड है इसके जीन कहाँ जाए? इसके जीन, जीन आ जाए टोबैको प्लांट में। So tobacco plant being a plant will be transform by genes from a round worm. So round worm से डीएनए उठा रहे और इसको क्या बोला एनसीईआरटी में? नेमाटोड स्पेसिफिक जीन्स। क्या बोला? Nematode specific genes, nematode specific genes. ये नेमाटोड स्पेसिफिक जीन्स नेमाटोड के जीन है, ये टोबैको के जीन नहीं है। सो टोबैको प्लांट क्या हो गया? रिकॉम्बिनेंट हो गया, जेनेटिकली मॉडिफाइड हो गया। सो बेसिकली ये जो राउंड वॉर्म है ये टोबैको के प्लांट को अफेक्ट कर रहा है, लेकिन इसका जीन उठा के प्लांट में डाल दिया।
प्लांट को नेमाटोड का जीन दे दिया। तो जिस तरह से डीएनए यहाँ पे प्रोटीन बना रहा है, ये ये नेमाटोड का केस है, उस तरह से प्लांट भी क्या करेगा, नेमाटोड के, अब यहाँ पे जो डीएनए नेमाटोड का है ना, इसको मैं एन लिख दे रहा हूँ, ठीक है, एन मजे का है नेमाटोड, ठीक है, एन। अब ये जो डीएनए है, ये यहाँ पे, यहाँ पे जो डीएनए है ये नेमाटोड का आरएनए बनाएगा। एन मतलब क्या, नेमाटोड, ठीक है, एन मतलब क्या, नेमाटोड। और हम लोग ऐसा इसको डिजाइन किए कि ये जो एमआरएनए बनाएगा, जैसे फॉर एग्जांपल एक एमआरएनए ये वाला स्ट्रैंड यूज करके बना, ऊपर वाला, और दूसरा वाला एमआरएनए नीचे वाला स्ट्रैंड यूज करके बना। सो फॉर एग्जांपल अगर एमआरएनए ये नीचे वाला स्ट्रैंड करके नेमाटोड बना रहा है, सो ऊपर वाला स्ट्रैंड का एंटीसेंस वाला एमआरएनए प्लांट बनाएगा। प्लांट बोलेगा आओ, ठीक है। सो नेमाटोड अपना क्या बनाएगा, एमआरएनए, और प्लांट उसका क्या बना देगा, एंटीसेंस एमआरएनए। इसका मतलब प्लांट का बनाया हुआ एमआरएनए नेमाटोड के बनाए हुए एमआरएनए के साथ क्या कर लेगा, बेस पेयर। इससे नेमाटोड का आरएनए हो जाएगा डबल स्टैंडर्ड, जिसका ट्रांसलेशन नहीं हो पाएगा। इस वजह से नेमाटोड के अंदर पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल जीन साइलेंसिंग हो जाएगी या फिर आरएनए इंटरफेरेंस हो जाएगी। तो मैं फिर से बोल रहा हूं कि नेमाटोड एक है जिसका नाम है मेलेडोगाइनी इनकॉग, नाम नहीं इंपॉर्टेंट, कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है। मेलेडोगाइनी इनकॉग्निशिया रूट पैरासाइट है टोबैको का, जो टोबैको में डिजीज कॉज करता है, टोबैको को इफेक्ट करता है। उससे बचने के लिए टोबैको प्लांट में क्या इंट्रोड्यूस कर दिया गया, नेमाटोड के जीन। सो नेमाटोड अपना आरएनए बनाया ना, प्लांट भी नेमाटोड का आरएनए बना दिया। अब ये दोनों आरएनए कॉम्प्लीमेंट्री है। So when nematode specific genes were introduced into tobacco plant, tobacco plant would produce antisense mRNA against mRNA of nematode. Nematode बोला भला अपना एमआरएनए बनाया और उसमें एंटीसेंस एमआरएनए जो नेमाटोड का ही है लेकिन प्लांट में आ चुका है, आ करके उसके साथ बेस पेयर कर लिया। सो नेमाटोड का आरएनए डबल स्टैंडर्ड हो गया और नेमाटोड अपना प्रोटीन नहीं बना पाएगा। इस वजह से नेमाटोड में साइलेंसिंग हुई, या ऐसा बोलो नेमाटोड में ट्रांसलेशन नहीं हो पाया और नेमाटोड बिना प्रोटीन के तो सर्वाइव नहीं करेगा। सो, कुछ क्रिटिकल जीन्स को नेमाटोड से निकाल के प्लांट में डाल दिया और प्लांट ने एंटीसेंस एमआरएनए बनाया जो कि नेमाटोड के आरएनए के साथ बेस पेयर करके उसके ट्रांसलेशन को कर्ब कर दिया, नहीं होने दिया। इसको हम लोग बोलते हैं आरएनए इंटरफेरेंस। बेटा आरएनए इंटरफेरेंस एक्चुअली किसमें हो रही है? टोबैको में नहीं हो रही, नेमाटोड में हो रही है, क्योंकि नेमाटोड का आरएनए साइलेंस हो रहा और नेमाटोड को प्रॉब्लम हो रही है। अगर प्लांट का आरएनए साइलेंस करोगे तो प्लांट को प्रॉब्लम, जिसका आरएनए साइलेंस होगा उसी को प्रॉब्लम होगी ना, ठीक है, कोई बात नहीं। तो ये हो गई कहानी, ठीक है। अब देखो यहां पे क्या लिखा है, यहाँ पे लिखा है आरएनए इंटरफेरेंस के बारे में कि सारे यूकैरियोट में होता है as a method of defence, ठीक है। जैसे मान लो कोई वायरस आया और वायरस के एमआरएनए को होस्ट का एमआरएनए साइलेंस कर दिया तो वायरस इन्फेक्शन नहीं कॉज कर पाएगा, ठीक है। Involve silencing of specific mRNA due to a complementary dsRNA molecule, ठीक है, और एमआरएनए साइलेंस हो जाता है डीएसआरएनए बनने की वजह से। और नेमाटोड के जीन टोबैको में कैसे डालोगे? टोबैको प्लांट होस्ट को आप कैसे रि-, कैसे रिकम्बाइन करोगे, मतलब कैसे उसको रिकॉम्बिनेंट बनाओगे? ऑब्वियसली यूजिंग एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर्स, मतलब याद है टीआई प्लाज्मिड। डाइकॉट प्लांट्स को ट्रांसफॉर्म करने के लिए किसका यूज करते हैं? एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर्स का यूज करते हैं, ठीक है। अब ये जो दो आरएनए बनते हैं ये कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, एक सेंस और दूसरा एंटीसेंस, तो ये डीएसआरएनए बन जाता है, उससे आरएनए आई हो जाती है। नेक्स्ट, ट्रांसजेनिक प्लांट के अंदर सर्वाइव नहीं कर पाता। कौन नहीं सर्वाइव करता? मेलेडोगाइनी इनकॉग्निशिया। अब मेलेडोगाइनी इनकॉग्निशिया जो है, ये देखो, ये वाला अफेक्टेड वाला है और ये वाला हेल्दी वाला। हेल्दी वाला कितना खुश लग रहा है, नहीं? ठीक है, चलो अब बात करेंगे जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन। यहाँ पे ऐसा लिखा है कि एडल्ट ऑनसेट डायबिटीज को मैनेज किया जा सकता है बाय टेकिंग इंसुलिन। मतलब इंसुलिन एक मेडिकल रिक्वायरमेंट है, एक दवाई है जो डायबिटिक पेशेंट्स को चाहिए just in order to ensure कि उनका ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म अच्छे से चल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट, अगर डायबिटिक पेशेंट को इंसुलिन नहीं मिलेगा तो उसकी डिजीज प्रोग्रेस होती जाएगी और उसके सिम्टम्स खराब होते जाएँगे। ऐसा करने के लिए इंसुलिन को हम लोग पहले दूसरे एनिमल से एक्सट्रैक्ट करते थे, फॉर एग्जांपल मंकी से या दूसरे मैमल से एक्सट्रैक्ट करते थे, और ऐसा करने से बहुत से लोगों को एलर्जी होती थी और उतना इफेक्टिव ट्रीटमेंट नहीं था by taking insulin from other animals, that, that was not very effective. लेकिन अगर इंसुलिन को बायोटेक से बनाया जाए, that will become a little, uh, more scientific and little more easy process. Think about whether insulin can be orally administered. क्या इंसुलिन ओरली खा सकते हैं क्या, या उसका इंजेक्शन लगाना पड़ता है? इंजेक्शन क्यों लगाना पड़ता? क्योंकि इंसुलिन जो है वो एक प्रोटीन है ना, प्रोटीन हार्मोन है ना, और वो प्रोटीन हार्मोन होने की वजह से अगर आप उसको ओरली खाओगे तो वो पेट में जाके डाइजेस्ट हो जाएगा, अमीनो एसिड बन जाएगा, ठीक है। Next, uh, insulin used for diabetes as earlier extracted from pancreas of slaughtered cattle वगैरह, लेकिन बाद में उससे लोगों को दिक्कत आई। अब यहाँ पे ह्यूमन इंसुलिन की कहानी लिखी हुई है, ठीक है। अब ध्यान से सुनना कि ह्यूमन इंसुलिन जो होता है वो प्रो इंसुलिन के फॉर्म में बनता है, ठीक है। मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। देखो, ह्यूमन के क्रोमोसोम 11 पे एक जीन पाया जाता है जिस जीन का नाम है इंसुलिन जीन, शॉर्ट में बोले तो आईएनएस जीन। आईएनएस जीन मतलब इंसुलिन जीन, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इंसुलिन का जीन इंसुलिन बनाता ही नहीं है, इंसुलिन का जीन बनाता है pro insulin peptide. INS gene which is located on chromosome 1, इसके एक्सप्रेशन से, मतलब ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन से, इसके एक्सप्रेशन से क्या बनता है? Pro insulin. क्या बनता है? Pro insulin. ये एक्टिव हार्मोन नहीं है, ये प्रो हार्मोन है जो आगे चल के मैच्योर होकर के इंसुलिन बनता है, ठीक है। सो ये जो प्रो इंसुलिन है इसमें तीन पेप्टाइड चेन्स होते हैं। अब बहुत से जगह साइड बुक्स में इनका अमीनो एसिड लिखा है कि ए चेन में इतने अमीनो एसिड, बी चेन में उतने amino acid. Please don't remember extra jargon which is not given in NCERT, वो याद रखने का जरूरत नहीं है। सो, एक क्या होता है? ए पेप्टाइड, ठीक है। नेक्स्ट अगर आप एनसीईआरटी पे ध्यान दो तो एकदम एनसीईआरटी के जैसा बना रहे। एक क्या होता है? ए पेप्टाइड, फिर दूसरा क्या होता है? बी पेप्टाइड। लेकिन नोटिस करो ए पेप्टाइड बी पेप्टाइड से एंड टू एंड नहीं जुड़ा है, डाइसल्फाइड बॉन्ड से जुड़ा है, ठीक है। एंड टू एंड ये जुड़ा है सी पेप्टाइड से, वही मैं शो करने जा रहा हूं। तो एक हो गया A peptide, let me draw B peptide with yellow, तो ये हो गया थोड़ा बड़ा बी पेप्टाइड। बस इतना पता होना चाहिए कि ए पेप्टाइड थोड़ा छोटा है और बी पेप्टाइड थोड़ा बड़ा है, और ए पेप्टाइड बी पेप्टाइड से डायरेक्टली एंड टू एंड नहीं जुड़ा है, रादर बी पेप्टाइड का एंड ए पेप्टाइड से जुड़ा है through another peptide which is called C peptide, जो कि सबसे बड़ा पेप्टाइड है, ठीक है। सो ह्यूमन इंसुलिन का जो जीन है वो एक्चुअली इंसुलिन बनाता ही नहीं है, वो क्या बनाता है? Pro insulin. प्रो इंसुलिन में कितने चेन होते हैं? प्रो इंसुलिन में as you can see pro insulin has 3 chains which are called in order of size A, B, C. Simple, A सबसे छोटा, बी उससे बड़ा, सी उससे बड़ा, ठीक है। नाउ ये जो ए चेन है इसके अंदर एक इंट्रा चेन डाइसल्फाइड लिंकेज है और ए और बी के बीच में दो डाइसल्फाइड लिंकेज है। बेटा डाइसल्फाइड लिंकेज मतलब sulphur connected to sulphur of, uh, different amino acid within the chain, ठीक है, या between two chains. So basically A peptide है, बी पेप्टाइड है और सी पेप्टाइड है, ये तीन पेप्टाइड्स हैं, ये तीन पॉलीपेप्टाइड चेन्स है जो कि इस तरह से जुड़ी हुई है। अब इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Pro insulin. अब इसकी प्रॉब्लम क्या है इंसुलिन को बनाने में कि इंसुलिन का जीन इंसुलिन तो बना ही नहीं रहा है ना, इंसुलिन का जीन तो प्रो इंसुलिन बना रहा है, फिर बाद में दूसरा एंजाइम आता है जो इंसुलिन के अंदर से सी पेप्टाइड को क्लीव कर देता है, क्लीव मतलब रिमूव कर देता है। बाद में ये जो सी पेप्टाइड है ये क्या हो जाता है? क्लीव आउट हो जाता है। सो मैच्योर इंसुलिन में दो ही चेन बचती है, एक बचती है ये ऊपर वाली कौन सी? ए चेन, इसके अंदर एक डाइसल्फाइड लिंकेज है with in the chain. Next दूसरी वाली कौन सी बचती है? ये वाली B chain. B chain is slightly larger और ये ए चेन के साथ दो जगह क्या करती है? डाइसल्फाइड बॉन्ड बनाती है अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। ठीक है, एक हो गया ऐसा और दूसरा हो गया ऐसा। ठीक है, सो ध्यान से देखो, ये एनसीईआरटी का डायग्राम है, मेरा डायग्राम नहीं है। ठीक है, ऐसी कंडीशन यहाँ पे है। अब नाउ सी पेप्टाइड फ्री हो जाता है, निकल जाता है। ये maturation of <laughs> pro insulin into insulin, but ऐसा लिखा है, सिंप्लीफाइड मॉडल है। There is, there are tricks, मतलब ये क्लीव कैसे हुआ, इसका अलग एंजाइम होगा, उसका अलग जीन होगा, तो दिस इज कॉम्प्लिकेटेड। लेकिन इसको सिंप्लीफाई करके क्या है, देखो कि ह्यूमन क्रोमोसोम में एक जीन होता है, क्रोमोसोम 11 में आईएनएस जीन, जो कि एक्सप्रेशन से प्रो इंसुलिन बनाता है, जिसके अंदर तीन चेन है। दिस इज प्रो हार्मोन, जो आगे सी पेप्टाइड के क्लीविंग से आगे चल के वो बन जाता है ए और बी पेप्टाइड वाला इंसुलिन। और दिस इज कॉल्ड इंसुलिन। और ये बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है, ह्यूमन बॉडी का मेन एनाबॉलिक हार्मोन होता है insulin. So insulin is not a joke, it is a very important hormone. ठीक है, अब ये इंसुलिन हार्मोन अगर बनाना हो तो इसका मेजर कंसर्न क्या है कि आईएनएस जीन तो बना लोगे, लेकिन सी पेप्टाइड कैसे निकालोगे, क्योंकि सी पेप्टाइड को दो जगह पे क्लीव करना है, एक जगह यहाँ पे, एक जगह यहाँ पे। ये भी अपने आपने सवाल है, कितनी जगह क्लीव करना है, दो जगह पे। तो इसके लिए दो अलग अलग एंजाइम चाहिए होंगे, मतलब एक एंजाइम ए और सी को क्लीव करेगा, दूसरा सी और बी को क्लीव करेगा। छोड़ो, सो बेसिकली एक सिंप्लीफाइड मॉडल है कि प्रो इंसुलिन बनता है और प्रो इंसुलिन से क्या बनता है, इंसुलिन बनता है ह्यूमन में। This is the natural biosynthesis of insulin in the beta cells of pancreatic islets in human. अब क्या किया कि ये जो इंसुलिन जीन है उसको बीटा सेल से निकाला और ये आ, इसको दिस सी पेप्टाइड, ये मैच्योर इंसुलिन नहीं होता। अब क्या किया कि आर डीएनए बनाया एक अमेरिकन कंपनी ने 1983 में, एली लिली, ठीक है। इसने ह्यूमन इंसुलिन के जीन को प्लाज्मिड के यूज करके ई कोलाई में ट्रांसफर करके ए और बी चेन को सेपरेटली बनाया। सो एक कंपनी है, ठीक है, 1983 में एक अमेरिकन कंपनी है, उसका नाम क्या है, एली लिली, ठीक है, लिली नहीं है, लिली है, ठीक है, एली लिली, एली लिली इन 1983 इसने क्या किया, क्लोनिंग वेक्टर कौन सा यूज किया, प्लाज्मिड, ठीक है, और होस्ट कौन सा यूज किया, एशरिकिया कोलाई, ई कोलाई, ठीक है, और इन दोनों का यूज करके ह्यूमन के ए चेन को और बी चेन को सेपरेटली बनाया, ठीक है, क्या बनाया, सेपरेटली किसको सेपरेटली बनाया? ए और बी चेन को सेपरेटली बनाया, और बाद में इन चेन्स में क्या क्रिएट कर दी, कौन सी बॉन्ड? Disulphide bonds. बाद में ए और बी चेन्स में क्या क्रिएट कर दी? डाइसल्फाइड बॉन्ड। तो बन गया इंसुलिन। सो नेचुरली कैसे बनता है? Through the route which involves pro insulin, फिर उसके क्लीविंग से इंसुलिन, ये नेचुरल तरीका है। लेकिन एली लिली ने कैसे बनाया? नेचुरल तरीके को मिमिक नहीं किया, बल्कि ए और बी चेन को सेपरेटली बनाया। ए को ए की कोडिंग सीक्वेंस से, बी को बी की कोडिंग सीक्वेंस से, और बाद में उन दोनों के बीच में कौन सी बॉन्ड बना दी? Disulphide bond. And just like that क्या बन गया? Human insulin. अब ये जो ह्यूमन इंसुलिन है, इसके लिए क्लोनिंग वेक्टर कौन सा? प्लाज्मिड, होस्ट कौन सा? ई कोलाई, ये सब याद रखना पड़ेगा। और सी पेप्टाइड याद रखो, मार्कर है, ये एंजाइम में से मैच्योर होके निकल जाता है, ठीक है। अब बात होगी जीन थेरेपी की। Let's talk about gene therapy. अब इसमें भी केस है, एक बीमारी का केस है, ठीक है। सो एक बीमारी होती है जिसका नाम होता है S C I D, C I D नहीं, एस सी आई डी, ठीक है। एस सी आई डी मतलब क्या? सीवियर कंबाइंड, मतलब मिली जुली और combined, severe combined immunodeficiency, immuno, immuno deficiency disease, ठीक है। S C I D, S C I D मतलब सीवियर कंबाइंड इम्यूनोडेफिशिएंसी डिसऑर्डर या सीवियर कंबाइंड इम्यूनोडेफिशिएंसी डिजीज। अब इस डिजीज में क्या होता है, ध्यान से सुनो। देखो, जो लिम्फोसाइट होते हैं, जो ह्यूमन के लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट जानते हो, लिम्फोसाइट एक तरह के डब्ल्यूबीसी होते हैं। Lymphocytes are agranulocytes, they are WBCs. Lymphocytes they are basically WBCs, ठीक है। इनके मैचुरेशन के लिए, इनके काम करने के लिए एक एंजाइम चाहिए होता है। वो एंजाइम का नाम क्या है? अदा। एंजाइम का नाम क्या है? एडीए। एक एंजाइम होता है जिसको शॉर्ट में क्या बोलते हैं? एडीए। ये प्यूरिन मेटाबॉलिज्म में इन्वॉल्व है, but you don't need to learn purine metabolism. आपको बस इतना याद रखना है, इस एंजाइम का नाम क्या है। इस एंजाइम का नाम है एडिनोसिन डी अमीनेज। क्या नाम है? एडिनोसिन डी अमीनेज। सो ध्यान से सुनना बेटा, एक बीमारी होती है सीवियर कंबाइंड इम्यूनोडेफिशिएंसी डिजीज, इसमें एक एंजाइम होता है एडिनोसिन डीअमीनेज, ये एंजाइम नहीं बनता है, ठीक है, जिसकी वजह से लिम्फोसाइट का मैच्योरेशन नहीं हो पाता है। मतलब लिम्फोसाइट में जो अलग-अलग तरह के डिफरेंशिएशन होते हैं, टी लिम्फोसाइट के, बी लिम्फोसाइट के, वो नहीं हो पाते। सो, इसके मतलब इस एंजाइम के ना बनने से लिम्फोसाइट क्या हो जाएँगे, वीक हो जाएँगे, और उससे क्या कंडीशन आ जाएगी, इम्यूनोडेफिशिएंसी, मतलब पर्सन का इम्यून सिस्टम वीक हो जाएगा। ऑब्वियसली जब अलग-अलग तरह के लिम्फोसाइट नहीं बन पाएँगे, if deficiency of adenosine deaminase enzyme, इसकी वजह से अगर लिम्फोसाइट में डिफरेंशिएशन नहीं हो पाएगा तो बीमारी कौन सी होगी, इम्यूनोडेफिशिएंसी। अब इम्यूनोडेफिशिएंसी का ये जो बीमारी है इसका टेक्निकल नाम है एससीआईडी, ठीक है। सो जीन थेरेपी समझाने के लिए एससीआईडी का केस लिया एनसीईआरटी ने, और ध्यान से देखो क्या बता रहा है, ठीक है। अगर किसी पर्सन को हेरिडिटी डिजीज हो तो उसको क्या ठीक किया जा सकता है क्या, ठीक है। जीन थेरेपी हेरिडिटी डिजीज को, मतलब जेनेटिक डिजीज को, म्यूटेंट, म्यूटेशन वाले डिजीज को ठीक करने का तरीका है, ठीक है। और यहाँ पे, यहाँ पे सेकंड पैराग्राफ देखो, पहला क्लिनिकल जीन थेरेपी मतलब एक्चुअल जीन थेरेपी जो किसी ह्यूमन को दिया गया, let's call it clinical gene therapy, was given in 1990 to a 4-year-old girl, and this girl today might be 38 years old, ठीक है। Uh, the first clinical gene therapy was given in 1990 to a 4-year-old girl, और इसको कौन सी बीमारी थी, SCID। SCID का दूसरा नाम क्या है, सीवियर, सॉरी, uh, एडिनोसिन डीअमीनेज डेफिशिएंसी, ये बीमारी का नाम है। इसको मैंने क्या लिखा, SCID। SCID मतलब एडिनोसिन डीअमीनेज डेफिशिएंसी, ठीक है। ये एंजाइम क्रूशल है इम्यून सिस्टम के फंक्शन के लिए, ठीक है। ये डिसऑर्डर होता है डिलीशन ऑफ जीन के लिए फॉर एडिनोसिन डीअमीनेज। ये केस में एडिनोसिन डीअमीनेज नहीं बनता है। In some children ADA deficiency can be cured by bone marrow transplantation. कुछ बच्चों में बोन मैरो ट्रांसप्लांट कर दिया, उससे एडीए क्योर भी हो जाता है। In others it can be treated by enzyme replacement therapy with functional enzyme given to the patient by injection. मतलब पेशेंट को एंजाइम दे दिया जाए तो उससे भी बहुत, अ, ट्रीटमेंट होता है, but this is not a cure. But the problem with both these approaches is that they are not completely curative. मतलब लॉन्ग रन में उससे कोई फायदा नहीं होता है। एट फर्स्ट याद करो आरबीसी का लाइफ स्पैन कितना होता है, 120 days. But what about WBC? WBC का तो और कम होता है ना। सो लिम्फोसाइट जो अगर आप ट्रांसप्लांट कर भी रहे हो तो वो लॉन्ग लिव नहीं है, बहुत थोड़े समय के लिए ऑर्गेनिज्म में रहेगा। फिर वही नेचुरल जो लिम्फोसाइट उसके बॉडी में बनेंगे उनके अंदर एडीए नहीं होगा, तो वो फिर डिफरेंशिएशन नहीं कर पाएँगे। नेक्स्ट, इसके बचने के लिए फंक्शनल एडीए सीडीएनए दिया गया, कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए। और याद रखो ये ह्यूमन सेल में दिया जा रहा है, तो मैमल के लिए, एनिमल के लिए क्लोनिंग वेक्टर किसका यूज करते हैं, रेट्रोवायरसेस का, ठीक है। सो रेट्रोवायरस वेक्टर का यूज करके दिया गया, इंट्रोड्यूस्ड इनटू लिम्फोसाइट, और बाद में वो पेशेंट को दे दिया गया।
तो याद रखो एडल्ट स्टेजेस में ये क्योर नहीं है, क्योंकि लिम्फोसाइट का जो लाइफ होता है वो शॉर्ट होता है। Lymphocytes are ephemeral cells, they are short lived cells. इसलिए अगर किसी एडल्ट को लिम्फोसाइट आप दे रहे हो, भले ही उसको सीडीएनए दे के दो या कैसे भी ट्रांसफॉर्म करके दो, सो वो क्योर नहीं होता है। लेकिन अगर स्टेम सेल के अर्ली इन लाइफ स्टेज में अगर आप यही ट्रीटमेंट करोगे तो वो एडीए का क्या हो जाएगा, परमानेंट क्योर, ठीक है। तो एडिनोसिन डीअमीनेज एक एंजाइम है जिसकी डेफिशिएंसी से एक डिजीज होती है, और एडीए डेफिशिएंसी डिजीज का पहली बार फर्स्ट क्लिनिकल एक जीन थेरेपी दिया गया। Next we come to another heading which is molecular diagnosis. और मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस अच्छा है क्योंकि ये बहुत कंसेप्चुअल है बेटा, बहुत बहुत कंसेप्चुअल है। याद रखो बायोटेक्नोलॉजी का एक यूज क्या है, डायग्नोसिस। तो अब कौन सा आ गया, molecular diagnosis. Let's talk about molecular diagnosis, ठीक है। सो जो क्लिनिकल पैथोलॉजिकल डायग्नोसिस होता है उसमें क्या-क्या होता है। अच्छा, मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में क्या-क्या आ रहा है, कुछ अप्रोच आ रही है, जैसे कि पहली अप्रोच क्या है, आर डीएनए टेक्नोलॉजी, दूसरी क्या है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, दूसरी क्या है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे, ठीक है। ये टेक्निक्स है जो अर्ली डायग्नोसिस में हेल्प करती हैं, ठीक है। अब देखो डायग्नोस्टिक का दो तरीका है, डायग्नोसिस मतलब डिजीज को पता लगाना, ठीक है। सो डिजीज के डायग्नोसिस का क्या सीन है, ठीक है। याद रखो जब कोई पैथोजन ह्यूमन बॉडी के अंदर आ जाता है, let us talk with respect to human, कोई पैथोजन अगर ह्यूमन बॉडी के अंदर आ जाता है सो ह्यूमन बॉडी का जो फिजियोलॉजी है वो बदल जाता है, मतलब सेम नहीं रहता, अल्टर्ड हो जाता है, अल्टर्ड, ठीक है। सो उसकी पढ़ाई को हम लोग बोलते हैं पैथोफिजियोलॉजी। क्या बोलते हैं, पैथोफिजियोलॉजी। ये पैथोफिजियोलॉजी का मतलब क्या है? पैथोफिजियोलॉजी का मतलब है बदली हुई फिजियोलॉजी, ठीक है। कैसी फिजियोलॉजी? बदली हुई physiology, altered physiology, altered physiology. कौन सी कंडीशन में? डिजीज की कंडीशन में, ठीक है। सो अर्ली डायग्नोसिस का मतलब क्या है? जैसे अगर किसी को कोई वायरल इन्फेक्शन हुआ तो वायरल इन्फेक्शन जनरली लोकल पहले रहता है, मतलब जिस ऑर्गन को अफेक्ट करता है वहां पे रहता है। फॉर एग्जांपल अगर स्किन को अफेक्ट किया तो स्किन में रहेगा, यूरिन में नहीं आएगा, पहले कहाँ रहेगा? स्किन में ही रहेगा। अगर स्कैल्प को अफेक्ट किया तो स्कैल्प में रहेगा, ब्रेन को अफेक्ट किया, जहां पे रहता है लोकल रहता है। सो प्रॉब्लम यह है कि जो क्लासिकल अप्रोचेज है डायग्नोसिस की, उसमें जो सैंपल में जो वायरस आता है, जो बैक्टीरिया आता है, वो शुरू में नहीं आता है, जब बीमारी बहुत एडवांस हो जाती है तब आता है। लाइक किसी को अभी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ तो उसका बैक्टीरियल इन्फेक्शन पूरे बॉडी में थोड़ी फैल गया, तो उसके ब्लड में थोड़ी बैक्टीरिया आ गया ज्यादा क्वांटिटी में। तो याद रखो कि जो कन्वेंशनल डायग्नोसिस है, जैसे फॉर एग्जांपल कन्वेंशनल मतलब जो किया आता गया अभी तक, कन्वेंशनल डायग्नोसिस, वो कैसे होता है? सैम्पलिंग से होता है। कैसे होता है? सैम्पलिंग से होता है। जैसे फॉर एग्जांपल सीरम एनालिसिस, जिसको हम लोग बोलते हैं प्लाज्मा एनालिसिस या, अ, ब्लड एनालिसिस या यूरिन एनालिसिस। सो आज के टाइम पे भी जो ब्लड का सैंपल, यूरिन का सैंपल, सीरम का सैंपल लेकर के जो एनालिसिस करते हैं, उसमें हम लोग डिटेक्ट करते हैं कि इसके अंदर कोई बैक्टीरिया, कोई वायरस वगैरह तो नहीं है। लेकिन याद रखो ये जो है इसमें बैक्टीरिया वायरस अर्ली स्टेज में नहीं आता, बाद में आता है। मेडिकल थेरेपी अच्छी तब होगी जब डिजीज अर्ली स्टेजेस में पकड़ी जाए। सो अर्ली स्टेज में पकड़ने के लिए कन्वेंशनल डायग्नोसिस उतना अच्छा तरीका नहीं है, क्योंकि सीरम में, ब्लड में, यूरिन में जो पैथोजन है वो बाद में आता है, पहले वो लोकल रहता है। So very likely it will be a false negative, ठीक है। सो याद रखो कि, आ, अर्ली डायग्नोसिस के लिए, for early diagnosis, early diagnosis के लिए किसका यूज करते हैं? पीसीआर का, ठीक है, एलिसा का, ठीक है, आरडीएनए टेक्नोलॉजी का। इन सारी चीजों का यूज करते हैं अर्ली डायग्नोसिस के लिए। अब डायरेक्ट एनसीईआरटी पे जंप मारेंगे, क्या लिखा है? Presence of pathogen like bacterial virus is normally suspected only when pathogen has produced disease symptom. तो जब पैथोजन बहुत कम रहता है तो कोई सिम्टम ही नहीं आता, ठीक है, ना वो ब्लड में आता है, ना वो यूरिन में आता है, ना वो सिम्टम शो करता है, ठीक है। By this time the concentration of pathogen is already very high in the body, मतलब जब सिम्टम आने लगते हैं तो डिजीज एडवांस हो जाती है। However very low concentration of bacteria virus, जब सिम्टम भी नहीं है, when symptoms are not yet visible, can be detected by amplification, मतलब उनका जीन को एम्पलीफाई कर दो और उससे आइडेंटिफाई करो कि ओके यू आर देयर, ठीक है। Can you explain how PCR can detect very low amounts of DNA? PCR में याद है 30 साइकिल में डीएनए की 1 बिलियन कॉपी बन जाती है। सो अगर बहुत कम डीएनए भी है या बहुत कम वायरस का या बैक्टीरिया का जो जीनोम है वो है, उसके पीसीआर से उसको बहुत ज्यादा नंबर में कन्वर्ट किया जा सकता है डिटेक्टेबल अमाउंट में। Next, PCR is now routinely used to detect HIV. तो एचआईवी के डिटेक्शन के लिए एड्स पेशेंट में एचआईवी वायरस का लोड, एचआईवी वायरस का स्टेटस डिटेक्ट करने के लिए किसका यूज करते हैं? आ, पीसीआर का। It is being used to detect mutations in gene suspected in cancer patient too, मतलब पीसीआर का यूज एड्स में भी है, पीसीआर का यूज कैंसर पेशेंट के म्यूटेशन के डिटेक्शन के लिए भी है। It is powerful technique to identify many other genetic disorders. याद रखो इन्फेक्शियस डिजीज है एड्स और कैंसर नॉन इन्फेक्शियस डिजीज है, मतलब किसी, किसी एजेंसी के थ्रू नहीं होता है जनरली। सो एड्स और कैंसर मतलब infectious as well as non infectious disease, दोनों के अर्ली डायग्नोसिस में PCR is a powerful tool. Next अब आ गया, आ, म्यूटेशन वाली डिजीज को समझने का एक और तरीका, ठीक है, जीन म्यूटेशंस के डिटेक्शन का एक और तरीका। सो, यहाँ पे एक केस लेकर के अपने को समझना पड़ेगा। मान लो हम लोग केस लेते हैं ब्रेस्ट कैंसर का। क्या, किसका? ब्रेस्ट कैंसर का। Let us take the case of breast cancer, ठीक है। सो बेसिकली ब्रेस्ट कैंसर या कोई भी कैंसर कैसे होता है, जनरली जीन म्यूटेशंस इन्वॉल्व होते हैं। क्या इन्वॉल्व होते हैं? जीन म्यूटेशंस, ठीक है। सो होता क्या है कि वी स्टार्ट विद डीएनए, ठीक है, let us say we start with DNA, और इस डीएनए को कोई डैमेज हो जाता है, like for example ultraviolet ray, X ray या फिर कोई फ्री रेडिकल, ठीक है, समझ रहे हो आप। इन सारी चीजों की वजह से डीएनए को क्या हो जाता है, डैमेज हो जाता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, म्यूटेशन। और इसकी वजह से ये जीन किसमें बदल जाता है, ऑन्कोजीन में बदल जाता है, मतलब अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन होता है। क्या होता है? अनकंट्रोल्ड सेल प्रोलिफरेशन या सेल डिवीजन, मतलब सेल एकदम खुल करके फ्री होके डिवाइड करता है, आज मैं अपनी जिंदगी जी लूँगा, ठीक है। सो, एक मैंने केस लिया ब्रेस्ट कैंसर का, I tell you why. देखो जीन म्यूटेशंस होते किसी भी कैंसर में, मतलब डीएनए में डैमेज होता जिसकी वजह से सेल का डिवीजन अनकंट्रोल हो जाता, ठीक है। अभी क्या है कि सेल में डीएनए का डैमेज तो आप नहीं रोक सकते, मतलब ultraviolet ray, x ray, free radical ये तो आएगा ही आएगा, डीएनए तो डैमेज होगा ही होगा, इससे बचने का कोई तरीका नहीं है। इसलिए डीएनए को रिपेयर करने के लिए एंजाइम्स हैं। क्या है? Let us call them DNA repair enzymes. DNA को रिपेयर करने के लिए अपने पास क्या है बेटा? डीएनए रिपेयर के एंजाइम्स हैं। लेकिन ये जो डीएनए रिपेयर के एंजाइम्स है, दीज डीएनए रिपेयर एंजाइम्स, इनका भी तो जीन है ना, इनका भी तो जीन है ना। अरे ये एंजाइम भी तो किसी ना किसी जीन से आते होंगे ना। व्हाट अबाउट इन जीन में ही म्यूटेशन क्यों ना हो जाए? ऐसा भी तो हो सकता है कि इनके जीन में म्यूटेशन हो जाए, मतलब जो म्यूटेशन को करेक्ट कर रहा है उसके जीन में ही म्यूटेशन हो जाए। अब जैसे for example cancer, specially breast cancer से रिलेटेड दो, दो प्रोटीन है। पहला प्रोटीन है B R C A one, B R C A मतलब breast cancer, B R C A one, B R C A two, ठीक है। ये जो दो प्रोटीन है ये डीएनए रिपेयर के प्रोटीन है, मतलब ये डीएनए के रिपेयर को प्रमोट करते हैं, डीएनए को सुधार देते हैं। लेकिन अगर इसमें ही म्यूटेशन हो जाए सो डीएनए का रिपेयर नहीं हो पाएगा। उस केस में person more likely to suffer from cancer, ठीक है। सो ये जो जीन है ये डीएनए को रिपेयर कर रहा है, और अगर डीएनए रिपेयर होगा तो कैंसर नहीं होगा, और अगर डीएनए रिपेयर नहीं होगा तो कैंसर होने के चांसेस बढ़ जाएँगे। Which means अगर ये जीन में म्यूटेशन है तो कैंसर होने के चांसेस बढ़ जाएँगे। अगर ये जीन में जो डीएनए रिपेयर के में इन्वॉल्व है इसमें म्यूटेशन है तो कैंसर के चांसेस बढ़ जाएँगे। सो प्रिवेंशन के लिए हम लोग क्या करते हैं, इन जीन के म्यूटेशन को पहले चेक करते हैं, ठीक है। ये जो डीएनए रिपेयर के जीन है इनके म्यूटेशन को चेक करते हैं। कैसे चेक करते हैं, एक रेडियो लेबल डीएनए लेते हैं, मतलब रेडियो एक्टिव डीएनए लेते हैं, ठीक है, रेडियो एक्टिव डीएनए लेते हैं, या ये रेडियो एक्टिव आरएनए भी ले सकते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोब, ठीक है। और नोन म्यूटेशंस के साथ इन जीन्स को हाइब्रिडाइज करते हैं, ठीक है। मतलब प्रोब लेकर के जो नोन म्यूटेशंस है, नोन म्यूटेशन आप समझ रहे हो, B R C A one, B R C A two या कोई भी और किसी दूसरे जीन के जो नोन म्यूटेशन है, जिनके बारे में पहले से पता है कि ये म्यूटेशन होते हैं, उन म्यूटेशंस को क्या करते हैं, एज अ प्रोब लेते हैं। प्रोब मतलब वो डीएनए, वो आरएनए जो रेडियो एक्टिव है और उसमें नोन म्यूटेशन है, और उसको इस डीएनए के साथ, फॉर एग्जांपल रिपेयर एंजाइम के डीएनए के साथ हाइब्रिडाइज करते हैं। सो, अगर ये हाइब्रिडाइज हो जाता है मतलब पर्सन पॉजिटिव है, पॉजिटिव मतलब मेडिसिन में बुरी खबर, ठीक है। सो फॉर एग्जांपल किसी भी कैंसर, स्पेशली ब्रेस्ट कैंसर के रिस्पेक्ट में मैं वो एग्जांपल लेके बताया कि किसी भी कैंसर में जीन म्यूटेशन होते हैं, मतलब डीएनए डैमेज हुआ, अनकंट्रोल सेल डिवीजन हुआ, लेकिन डीएनए डैमेज को बचाने के लिए डीएनए रिपेयर एंजाइम है। इन एंजाइम्स में अगर म्यूटेशन होगा तो कैंसर होने के चांस बढ़ जाएँगे। इसलिए ये जो एंजाइम्स हैं इनके म्यूटेशन को चेक करने के लिए प्रोब का यूज करते हैं। प्रोब वो रेडियो एक्टिव डीएनए या आरएनए होता है जो नॉन म्यूटेशंस के साथ होता है और म्यूटेंट जीन को आइडेंटिफाई करके उसके साथ हाइब्रिडाइज कर लेता है, और हाइब्रिडाइज करने के बाद ये ऑटो रेडियोग्राफी से डिटेक्ट हो जाता है। ऑटो रेडियोग्राफी क्यों? क्योंकि डीएनए या आरएनए खुद रेडियो एक्टिव है, तो इसको क्या बोल रहे हैं, ऑटो रेडियोग्राफी। मैंने कई बार बताया है, ऑटो रेडियोग्राफी मींस जब सैंपल के अंदर से खुद रेडिएशन निकल रहा है, when sample itself is radioactive, तो उसको क्या बोलते हैं, auto radiography. It is easy to detect, ठीक है, ऑटो रेडियोग्राफी। नेक्स्ट, अब देखो क्या ही है यहाँ पे, क्या लिखा है, single stranded DNA RNA tagged with radioactive molecule is allowed to hybridize to complementary DNA in a clone of cells followed by detection using autoradiography. The clone having the mutated gene will hence not appear on photographic film because the probe will not have complementary sequence with mutated gene. तो कहने का ये मतलब है कि अगर नॉर्मल वाले जीन का आप प्रोब लोगे तो म्यूटेटेड जीन हाइब्रिडाइजेशन में नहीं बैठेगा। मतलब इसको वाले कंडीशन का ठीक उल्टा केस लेके एनसीईआरटी ने समझाया है। एनसीईआरटी ने क्या बोला बेटा कि अगर आप ऐसा नॉन म्यूटेशंस का प्रोब ना लेकर के अगर आप नॉर्मल वाला प्रोब लोगे तो वो म्यूटेंट वाले जीन के साथ हाइब्रिडाइज नहीं करेगा, और अगर नॉन म्यूटेशंस का प्रोब लोगे तो हाइब्रिडाइज कर जाएगा। तो दोनों बातें सही है। अगर यहाँ पे आप ऐसा प्रोब ले रहे हो जो कि नॉर्मल डीएनए है, सो वो म्यूटेंट के साथ हाइब्रिडाइज नहीं करेगा और फोटोग्राफिक प्लेट पे नहीं आएगा। और अगर आप यहाँ पे नॉन म्यूटेशंस वाला प्रोब ले रहे हो तो वो डीएनए म्यूटेंट के साथ हाइब्रिडाइज कर जाएगा और ऑटोग्राफ फोटोग्राफिक प्लेट पे आ जाएगा, ठीक है। सो बेसिकली कहने का मतलब ये है कि ये याद रखो कि जो प्रोब मॉलिक्यूल होता है वो सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए आरएनए होता है और वो अपने कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए के साथ, मतलब किसी जीन के साथ हाइब्रिडाइज करा के चेक करते हैं कि नॉर्मल प्रोब अगर लेंगे तो वो नॉर्मल के साथ हाइब्रिडाइज करेगा और म्यूटेटेड जीन के साथ हाइब्रिडाइज नहीं करेगा और म्यूटेटेड जीन फोटोग्राफिक प्लेट पे नहीं आएगा, ठीक है। एलिसा एक दूसरी टेक्निक है, इसके बारे में बस इतना याद रखो कि पैराटोप एपिटोप मतलब एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन के ऊपर बेस्ड है। सो जो एलिसा है इसका फुल फॉर्म पहले इंपॉर्टेंट है, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे। मतलब क्या कि एक तरफ होगा एंटीजन, एक तरफ क्या होगा एंटीबॉडी, उसका इंटरेक्शन चेक करेंगे। Infection by pathogen can be detected by presence of antigens. Antigens क्या होते हैं? स्पेशली ग्लाइकोप्रोटीन्स, और by detection with antibodies synthesized against the pathogen. So अगर एंटीबॉडी है तो भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ट्रांसजेनिक प्लांट की बात तो हो गई थी, लेकिन ट्रांसजेनिक एनिमल की बात रह गई थी। लेट अस टॉक अबाउट क्यों बनाते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल। पहला केस क्या है? नॉर्मल फिजियोलॉजी और डेवलपमेंट को समझने के लिए। देखो, हम लोग न्यूरल में पढ़ते हैं कि जो स्पीच का जो सिंथेसिस एरिया है वो ब्रोका एरिया है, स्पीच का जो सुनने का जो समझने का एरिया है वो वर्निके एरिया है, देखने का जो एरिया है वो ऑसिपिटल विजुअल कॉर्टेक्स है। So how do humans know कि कौन सा दिमाग का पार्ट क्या काम कर रहा है? How do neuroscientists know कि दिमाग का कौन सा पार्ट कौन सा काम कर रहा है? उसका जो साइंटिफिक विजडम है वो कैसे आया मालूम क्या? उसका साइंटिफिक विजडम ऐसे आया कि दिमाग का जब वो पार्ट डैमेज होता है तो वो प्रोसेस इफेक्ट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर वर्निके एरिया में स्ट्रोक आएगा तो पर्सन को स्पीच समझ में नहीं आएगी या सुनाई नहीं देगा, the person will become centrally deaf. अगर किसी को ऑक्सीपिटल लोब में या विजुअल कॉर्टेक्स में स्ट्रोक आया, मतलब वहां पे डी ब्रेन डैमेज हुआ, सो उस केस में उसको दिखाई नहीं देगा, मतलब आंखें एकदम फाइन है बट दिमाग में विजुअल कॉर्टेक्स में स्ट्रोक आया, वहां पे इन्फार्क्शन हुआ, सो ब्रेन की वजह से वो पर्सन सेंट्रली ब्लाइंड हो जाएगा, ठीक है। सो बेसिकली क्या होता है कि नॉर्मल फिजियोलॉजी मतलब How do we know कि which part of brain is performing which function? When that function is compromised due to disease or trauma, जब किसी इंजरी की वजह से वो दिमाग का पार्ट खराब हो जाता है, तो वो फंक्शन खराब हो जाता है, इसलिए वो दिमाग का पार्ट वो फंक्शन में इन्वॉल्व है। सिमिलरली पर्पसफुली जीन्स को हम लोग क्या कर देते हैं, खराब कर देते हैं, मतलब डिस्ट्रॉय कर देते हैं, तो पता चलता है कि उस जीन का क्या काम है। सो ट्रांसजेनिक एनिमल्स को क्यों बनाते हैं? ताकि चेक करने के लिए कि इस जीन का डेवलपमेंट में क्या काम है। तो इस जीन को अगर आप म्यूटेट कर दोगे, डिलीट कर दोगे, तो ट्रांसजेनिक एनिमल में there will be certain issues, ठीक है। So transgenic animals can be specifically designed to allow study of how genes are regulated and how they affect normal functions of the body. For example, studying complex factors involved in growth such as IGF. IGF मतलब क्या? इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर। तो एक प्रोटीन बॉडी में बनता है, उसका नाम है आईजीएफ। बहुत सारे आईजीएफ्स होते हैं, इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर्स। ये बॉडी के डेवलपमेंट में इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। By introducing genes from other species that alter the formation of this factor, studying biological effects is there. मतलब जनरली क्या करते हैं कि डेवलपमेंट में जो जीन्स इन्वॉल्व है उसकी स्टडी किसमें करते हैं, ट्रांसजेनिक एनिमल्स में या जेनेटिकली मॉडिफाइड एनिमल्स में, तब पता चलता है कि ओ इस जीन का ऑर्गेनिज्म में क्या रोल है। नेक्स्ट, स्टडी ऑफ डिजीजेस, ठीक है। बहुत सारे ट्रांसजेनिक एनिमल को डिजाइन किया गया डिजीज के समझने के लिए। These specially are made to serve model for human diseases. तो ह्यूमन में बहुत सारी डिजीजेस हैं बेटा, ये सारी नॉन इन्फेक्शियस डिजीजेस है, नोटिस करना। कैंसर म्यूटेशन से होता है, सिस्टिक फाइब्रोसिस म्यूटेशन से होता है, ठीक है, rheumatoid arthritis auto immune disease है, इसका भी जेनेटिक लिंक है, और अल्जाइमर ये एक न्यूरोडिजेनरेटिव डिजीज है, उसका भी जेनेटिक लिंक है, ठीक है। सो ये सारी डिजीजेस का जेनेटिक लिंक है, मतलब जीन म्यूटेशंस इसमें इन्वॉल्व होते हैं, और ये सारी डिजीजेस जो है, ये सारी डिजीजेस को हम लोग ट्रांसजेनिक एनिमल में स्टडी करते हैं कि ये ड्रग देके कैसा ट्रीटमेंट हो, कैसा प्लान हो, या ये जो ट्रांसजेनिक एनिमल है ये कौन से जीन की वजह से इसमें कैंसर का रिस्क बढ़ रहा है, कौन से जीन की वजह से इसमें रूमेटॉइड आर्थराइटिस का रिस्क बढ़ रहा है। सो ये सारी डिजीज जो यहाँ पे मेंशन्ड है, एक बात याद रखो, ट्रांसजेनिक एनिमल में डिजीज को स्टडी किसको किसको करते, यहाँ पे जो लिखा है ये चार डिजीज के नाम याद करने पड़ेंगे, कैंसर, सीएफ, रूमेटॉइड आर्थराइटिस और अल्जाइमर्स। ये चारों ही क्या है, non infectious. Next, biological products, ये अच्छा टॉपिक है, इससे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। सो मेडिसिन्स जो ह्यूमन डिजीजेस को ट्रीट करने के लिए चाहिए होते वो भी कहाँ से आते हैं, बायोटेक्नोलॉजी से भी बहुत सारे आते हैं। ये जो सिंपल केमिकल वाले होते हैं ये they are very expensive to make sometimes, ठीक है। इसलिए ट्रांसजेनिक एनिमल को बनाया गया ताकि उससे कुछ प्रोडक्ट्स बन सके। जैसे कि एक दवाई है जो अदरवाइज तो बहुत महँगी होती है, उसका नाम क्या है, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन, ठीक है। अब याद रखो ट्रिप्सिन जो है ट्रिप्सिन जो है वो प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम होता है, पढ़ा होगा डाइजेशन चैप्टर में, ट्रिप्सिन एक प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम है और एंटी ट्रिप्सिन प्रोटीन को डाइजेस्ट होने से कम करता है। सो एंटी ट्रिप्सिन प्रोटीन डाइजेशन को कम करता है, मतलब पेट में नहीं, एल्सवेयर इन द बॉडी, ठीक है। सो एक केमिकल है जिसका नाम है अल्फा वन एंटी ट्रिप्सिन। क्या नाम है बेटा? अल्फा वन एंटी ट्रिप्सिन। ये जो केमिकल है, ये जो केमिकल है, ये एम्फाइसेमा नाम की एक रेस्पिरेटरी डिजीज में चाहिए होता है। एम्फाइसेमा नाम की रेस्पिरेटरी डिजीज में चाहिए होता है। तो एम्फाइसेमा में क्या होता है, प्रोटीन हद से ज्यादा डाइजेस्ट होता है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का, उतना ज्यादा कोरोजन नहीं चाहिए, उसको कम करने के लिए ये दवा यूज होती है, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन। ये भी कैसे बनती है? जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म से। नेक्स्ट, उसके बाद एक ट्रांसजेनिक एनिमल का नाम दिया है, आ, रोजी, ठीक है। रोजी एक काऊ है जिसके बारे में क्या याद रखना है, 1997 में पहली ट्रांसजेनिक काऊ बनी जिसका नाम क्या है, रोजी। ये ह्यूमन प्रोटीन एनरिच मिल्क बनाती है जिसमें कितना ग्राम प्रोटीन होता है, 2.5 ग्राम पर लीटर। ये डेटा याद रखना। नेक्स्ट, उसके अंदर ह्यूमन वाला अल्फा लैक्ट अल्बुमिन होता है। याद रखो काऊ के मिल्क में, बफेलो के मिल्क में जनरली बीटा लैक्ट अल्बुमिन ज्यादा होता है, लेकिन ह्यूमन को क्या चाहिए, अल्फा लैक्ट अल्बुमिन, तो ये न्यूट्रिशनली मोर इंपॉर्टेंट है। सो रोजी के बारे में दो बात याद रखो कि Rosie for biological product is very good because Rosie's milk had more amount of protein, मतलब 2.4 gram protein per liter. Uh, you can expect buffalo milk has slightly lesser protein per liter, ठीक है। The milk content in human is alpha lactal, मतलब ह्यूमन को क्या चाहिए, अल्फा लैक्ट अल्बुमिन, जो, जो इसके अंदर है, रोजी के मिल्क के अंदर है। नेक्स्ट एक और लिखा है एम्फाइसेमा के ट्रीटमेंट में सिमिलर ट्रीटमेंट सिस्टिक फाइब्रोसिस और फिनाइल कीटोन्यूरिया के लिए भी किया जा रहा है बाय यूजिंग अदर प्रोडक्ट्स। तो बस यहाँ पे दो बात याद रखो, सबसे पहले अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन किस बीमारी को ट्रीट करने के लिए, एम्फाइसेमा। रोजी में कितना प्रोटीन है, 2.4 ग्राम पर लीटर, और रोजी में क्या है, अल्फा लैक्ट अल्बुमिन जो ह्यूमन को चाहिए। नेक्स्ट उसके बाद क्या आ गया, वैक्सीन सेफ्टी, ठीक है। सो वैक्सीन देने से पहले, वैक्सीन को ह्यूमन पे क्लिनिकल ट्रायल करने से पहले ट्रांसजेनिक एनिमल होस्ट पे क्लिनिकल ट्रायल किया जाता है। So transgenic mice are being developed for use in testing for safety of vaccines before giving them to humans. Transgenic mice are being used to test safety of polio vaccine, especially किसका नाम दिया, पोलियो वैक्सीन। अगर सक्सेसफुल वैक्सीनेशन होता है तो use of monkeys to test the safety of, of batches of vaccine. So मंकीज पे टेस्ट करना इज लाइक मोर चैलेंजिंग, उससे आस, आसान क्या है कि माइस पे टेस्ट करो, ठीक है। Monkey is a bigger organism, more complex organism, more difficult to manage, लेकिन माइस उससे ज्यादा बेटर मॉडल है, ठीक है। Next, chemical test safety testing. तो बहुत सारे पेस्टिसाइड होते, ड्रग होते जो टॉक्सिक हैं, तो क्या लिखा है, केमिकल सेफ्टी के लिए हम लोग क्या किसका यूज करते हैं, ट्रांसजेनिक एनिमल्स का यूज करते हैं, ठीक है। सो क्या लिखा है, दे आर देन, अच्छा हम लोग क्या कर सकते हैं कि हम लोग ऐसे ट्रांसजेनिक एनिमल बना सकते हैं जो केमिकल से क्या हो, मोर सेंसिटिव हो देन नॉर्मल एनिमल्स। मतलब नॉर्मल एनिमल को कुछ नहीं हो रहा, लेकिन ट्रांसजेनिक एनिमल को जरा सा भी केमिकल मिल रहा तो उनके अंदर ज्यादा चेंजेस ऑब्जर्व हो रहे। सो इससे क्या पता चल सकता है कि वो केमिकल का क्या ऑब्जर्वेबल इफेक्ट्स हो सकता है। लास्ट में कौन सा टॉपिक आता है, एथिकल इश्यूज। पहले एक फुल फॉर्म याद रखो, GEAC, genetic engineering approval committee. ये कमेटी इंडिया में क्यों बनाई गई? ये कमेटी इसलिए बनाई गई ताकि जेनेटिक इंजीनियरिंग रेगुलेट हो सके, लाइक कोई भी कंपनी कुछ भी ना करने लगे, ठीक है, इसलिए बनाई गई, ठीक है। There is growing public anger and certain companies are being granted patents for product and technology that, that make use of genetic materials, plants, biological products. तो यहाँ पे याद करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे एक दो चीजें हैं, जैसे इंडिया में कितने राइस की वैरायटी है, 2 लाख। नेक्स्ट 27 बासमती की वैरायटी है, ये वो। एक कभी-कभी क्या होता है कि दूसरे देश क्या करते हैं, आ, किसी सोर्स कंट्री जहाँ से वो सोर्स लिविंग ऑर्गेनिज्म उठा रहे हैं, उसको बिना कॉम्पेंसेटरी पेमेंट दिए उसके प्रोडक्ट्स को या फिर उसके ऑर्गेनिजम्स को अपने तरफ यूज करने लगते हैं, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बायोपायरेसी। सो बायोपायरेसी बेसिकली क्या है कि इसमें दूसरे डेवलपिंग कंट्रीज से ऑर्गेनिजम्स ले लेते हैं और उन कंट्रीज को कुछ नहीं देते और खुद उस पर पेटेंट लगा देते हैं कि मैं बनाऊँगा बासमती, ठीक है। So biopiracy is the term which is used to refer to the use of bioresources, मतलब living organism especially, by multinational companies and other organizations without prior authorization from countries and people concerned, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, bio authorization. So most of industrialized nations जो कि रिच है लेकिन बायोडाइवर्सिटी में पुअर है, ठीक है। In contrast developing countries and under developed world, उसमें बायोडाइवर्सिटी में भी ज्यादा है, ट्रेडिशनल नॉलेज ज्यादा है। Traditional knowledge related to bio resources can be exploited to develop modern applications, मतलब कुछ तो कर सकते हैं। There has been growing realization of the injustice Inadequate compensation. So ये paragraph is all about realization. I don't think personally कि इससे बहुत ज्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे। सो बेसिक चीजें, जीईएसी का फुल फॉर्म क्या है, बायोपेरेसी क्या है, इंडिया में कितने जेनेटिकली डिफरेंट स्ट्रेन्स है राइस के, तो इस तरह के क्वेश्चन यहां से आ सकते हैं। I hope this lecture was helpful to you. I'll come up with more lectures very shortly. Thank you so much for watching. I'll see you in the next bootcamp session.